हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और जो भी बच्चे यूपी बीएड एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। इस चैनल पर आपको सारे यानी कि आर्ट्स के और साइंस के प्रीवियस ईयर के पेपर कराए जा रहे हैं और आपका जिससे एंट्रेंस में एक अच्छा स्थान आप प्राप्त कर सकें, क्योंकि आपको पता ही है यूपी के जो बीएड का एंट्रेंस होता है उसमें ओल्ड पेपर से बहुत क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है और हर बार आपको पेपर नहीं मिलता, यानी कि आपका पेपर आपकी आंसर शीट के साथ जमा हो जाता है, तो बच्चे पेपर वो रख नहीं पाते और उनका सॉल्यूशन भी नहीं मिल पाता है। तो इसीलिए जो भी कहना आपके सामने क्वेश्चन मिले हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जितने भी मिले हैं, जहाँ से मिले हैं, वो आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। और इसमें आपको चार जितने पेपर मिलेंगे, चार पेपर है मैक्सिमम पिछले चार साल के, यानी कि पुराने 19, 20, 21 और 22 आपको पेपर कराए जा रहे हैं, जिससे आपका एक अच्छा स्थान प्राप्त हो, एक अच्छा आप स्कोर कर सको और एंट्रेंस में एक गवर्नमेंट सीट या फिर जिस भी आप इस कॉलेज में चाहते हो उसमें आप दाखिला ले सको। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पेपर है, आज का आर्ट्स सब्जेक्ट का पेपर है, यानी कि ये जो पेपर है आज जो कर रहे हैं हम आर्ट सब्जेक्ट में 2019 का प्रीवियस ईयर का पेपर का सॉल्यूशन है। ठीक है बच्चों, और ये आपको सबको पता ही है, पहला पेपर जो खंड होता है वो सामान्य ज्ञान का होता है, फिर हिंदी, फिर तर्क शक्ति और आखिरी में आर्ट्स का सेक्शन। तो ये पेपर दो पार्ट में कराया जाएगा, यानी कि एक वीडियो में ही दोनों पेपर मिलेंगे। दो पार्ट है ना, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन और पेपर टू दोनों आपको इसमें ही मिलेंगे। और यानी कि जो जीके का सेक्शन है वो मैं कराऊंगा और आर्ट्स का सेक्शन मैं कराऊंगा, यानी कि फर्स्ट सेक्शन पेपर वन का और पेपर टू का लास्ट सेक्शन मैं कराऊंगा। जो तर्क शक्ति वाला है यानी कि रीजनिंग वाला और उसके जो बाद है यानी कि हिंदी का सेक्शन है वो रितु मैडम कराएगी। आप यानी कि आपको पूरा का पूरा पेपर एक ही पेपर यानी कि 2019 का पेपर, दोनों पेपर एक साथ ही मिलेंगे। ये नहीं कि पार्ट में मिलेंगे, पहला पार्ट पहला दूसरा पार्ट एक ही वीडियो में मिलेंगे और वीडियो लंबी होगी तो आप टू एक्स करके भी देख सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर का पेपर का मतलब मिलना है तो आपके 50% क्वेश्चन तक आपको मिल जाएंगे। इन्हीं पेपरों से आपको सारे पेपर करके जाने हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जो भी बीएड बीएड की तैयारी करा है। और बीएड की तैयारी करो, बीएड में अपना एनरोल कराओ, यानी कि एडमिशन लेते ही आपको फिर आप इसी चैनल से फिर क्या करनी है, ctet की तैयारी, यानी कि ctet यूपी टेट की तैयारी करनी है। तो इसलिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। ठीक है बच्चों, चलिए तो शुरू करते हैं। पेपर वन है हमारा, पेपर वन देखेंगे पहले हम। पेपर वन का खंड पहला यानी कि खंड ए क्या कह रहा है, सामान्य ज्ञान। सामान्य ज्ञान में पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, मातृत्व देवी की पूजा किस सभ्यता में की गई थी? यानी कि आपको पता है पितृसत्ता, हमारा पितृसत्ता के ऊपर चल रहा है शासन, और एक तरह से आज भी आप देखें कि आपके पिता के नाम से जाना जाता है। तो मातृसत्ता के नाम से यानी कि मातृ देवी की जो पूजा थी और किस किस सभ्यता से संबंधित है, मातृ देवी, पितृदेवी, इस तरह की जो चीज़ें हैं ये आपको सीधी भाषा में देखो आर्य से नहीं मिली, भूमध्य सागरीय सभ्यता से नहीं मिली, सिंधु घाटी सभ्यता से मिलती है। ये ध्यान रखना, सिंधु घाटी की सभ्यता में मातृदेवी की पूजा इंपॉर्टेंट थी और उस टाइम पर करी गई थी। जो हम लूसेंट जी के के सीरीज़ पढ़ रहे थे उसमें भी आपको मैंने बताया था, तो इसलिए लूसेंट जी के पढ़ी जाती है कि लूसेंट जी के में कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है जो क्वेश्चन आता है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के माउंट आबू में स्थित दिलवाड़ा के जैन मंदिर किस धर्म के अनुयायियों के द्वारा निर्मित किए गए हैं? तो आपको पता है जैनियों द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो का हो जाएगा, सॉरी क्वेश्चन नंबर दो का ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है गीत गोविंद किसकी कृति है? किसकी कृति है? एक नाम आपको दिख रहा होगा जयदेव। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है तो इसलिए ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं, शिवाजी का राज्य अभिषेक कब हुआ था? भाई शिवाजी का राज्य अभिषेक, एक चीज़ ध्यान रखना, जब इस तरह की जो चीज़ें आती हैं, अभिषेक वाली बात होती है, तो ज़्यादातर आपने डेट में देखा होगा कि वो पच्चीस, पचास, पिचहत्तर इस तरह की डेटों में मिले हैं, तो याद रखना कि ये पिचहत्तर के आसपास कौन सी डेट है, तो ये होगी 1964 में हुआ था। और शिवाजी का अभिषेक में एक चीज़ और खास थी, छत्रपति की उपाधि मिली थी, यानी कि आप इसमें लिख लीजिए, यहाँ पर लिख लीजिए राज्य अभिषेक, राज्य अभिषेक के बाद शिवाजी को, शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि धारण की। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यही जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हमें एक जो तैयारी करने वाला है उससे अलग बनाती है। और कहीं ना कहीं जब रैंकिंग की बात आती है ना, जैसे एंट्रेंस में बात होती है रैंकिंग की, और यही आपको रैंकिंग दिलाते हैं। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है, अकाल तख्त के निर्माणकर्ता इनमें से कौन है? तो इनमें से आपको पता है गुरु हरगोविंद जी हैं, तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? आपको सबको पता है, एक ही नाम है वास्को डी गामा। और अब वास्को डी गामा पे कई बार, जैसे उत्तर प्रदेश में तो आप रहती हो, उत्तर प्रदेश की इसकी बीएड के एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो और आपने ये जो एक फेमस मीम है और आप से यानी कि आज से दो चार साल पहले एक मीम चलता था कि वास्को डी गामा, टीचर पूछता है वास्को डी गामा बच्चों भारत कब आया, कि वो बच्चा कहता है कि सर जाडे में, यानी कि सर्दियों में आया था। क्यों? फिर पूछता है जाडे में कैसा आया, तो वो कहने लगा कोट पहन के आया था जी। तो इस तरह का जो मीम होते हैं ये आपको चीज़ें एक तरह से याद कराने के लिए होती है, यानी कि आपको भाई पता भी चल गया कि वास्को डी गामा पहले यानी कि समुद्री मार्ग खोजने वाला कौन था, वास्को डी गामा था, और आया कौन था, वास्को डी गामा था। तो ये सब चीज़ें एक तरह से आप अगर अपने एनवायरनमेंट में जियो कहीं ना कहीं आपको इस तरह की चीज़ें मिलती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। सात क्या कह रहा है, भारत में पहली अंग्रेजी व्यापारिक कंपनी कहाँ खोली गई? भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे आपको पहले पता होना चाहिए कब खोली गई। 1613 में खोली गई थी और कहाँ खोली गई थी, सूरत में खोली गई थी। याद रखना सूरत में खोली गई थी सोलह सौ तेरहवीं ईस्वी में। और ये था जो मुगल एम्पायर था उसमें जहांगीर के समय में अंग्रेजों ने खोली थी। ये भी लिख लेना, मुगल सम्राट जहांगीर के समय खोली गई थी। ठीक है, ये आपके तीन क्वेश्चन हो गए। ये आपको सूरत में पता चल गया, सोलह सौ तेरह पता चल गया, मुगल एम्पायर के टाइम पे, जहांगीर के टाइम पे खोली गई थी। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। बेगम हजरत महल 1857 की क्रांति में किस स्थान से संबंधित रही है? भाई सीधे सीधे बात है, अगर हजरत महल की बात आ रही है तो आपको पता होना चाहिए लखनऊ, और आपको लखनऊ किसके नाम से फेमस है, नवाबों के शहर। चलिए आगे चले, क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, महात्मा गांधी द्वारा क्रियांत व प्रथम सत्याग्रह नील किसान यानी कि नील किसानों के संबंध में से जुड़ा हुआ कौन सा स्थान है? भाई आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, जब किसानों की बात आती है तो किसानों की बात में चंपारण इम्पोर्टेंट है। और चोरा चोरी किसके लिए इम्पोर्टेंट है? चोरा चोरी में, और ये बताइए चोरा चोरी है कहाँ पहले तो बहुत सारे बच्चे इसे पता क्या कर देते हैं, इसे कर देते हैं बिहार, पर ये ध्यान रखना बिहार नहीं है, स्टेट का नाम बताइए। ठीक है, दूसरा चोरा चोरी में आपको पता ही पुलिस वालों को जला दिया था, वो वाला कांड जो क्यों जिसके बाद गांधी जी ने वापस ले लिया था अपना आंदोलन। फिर आता है चंपारण। चंपारण में आपको पता है नील जो संबंधित जो प्रथम सत्याग्रह हुआ था, सबसे इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। समाचार पत्र में केसरी का संपादक कौन है? भाई केसरी संपादक आपको पता है बीजी तिलक, यानी कि तिलक जी ने हमारे किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। केसरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है यूपी के एग्जाम में, कई बार पूछा गया है, चाहे वो एसडीएम का पेपर हो, एसडीएम का अभी चौदह तारीख के आसपास पेपर है, संडे को पेपर है, तो बच्चों जो भी तैयारी कर रहा है, अगर वो इस वीडियो को भी देख रहा है तो ध्यान रखना इस तरह क्वेश्चन भी यूपी में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, दांडी यात्रा की शुरुआत महात्मा गांधी जी ने कहाँ करी थी? तो आपको पता ही है, एक ही जगह है, वो है साबरमती आश्रम। अब बहुत सारे बच्चे लगा देंगे दांडी, भाई दांडी तो गए हैं वो, पोरबंदर है ही नहीं, अहमदाबाद है ही नहीं, तो बचा कौन सा? साबरमती आश्रम से, जहाँ वो रहते थे। और वहाँ पर आपको पता ही है साबरमती आश्रम में क्या करते थे, चरखा काटते थे, चरखा काट के वो अपने जो भी व्यक्ति थे आते थे उनसे बात करते थे, तो वही यानी कि सबसे पहला ओरिजिन। देखो बिल्कुल सिंपल है इस पेपर में, अगर आप कहना बिल्कुल ये तो वही बात हो गई कि आपने पूरी ज़िंदगी सारी चीज़ें पढ़ी और फिर आप कह दो कि मुझे तो कुछ आता ही नहीं है, ये वो वाली बात है। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, हमारे सौरमंडल का कौन सा ग्रह आकार में पृथ्वी के समान है? भाई पृथ्वी के समान कौन सा है? पृथ्वी की जुड़वा बहन कौन सी है? जुड़वा ग्रह कौन सा है? भार भोर का तारा किसे कहा जाता है? सूरज का तारा किसे कहा जाता है? भाई सीधे सीधे बात आ जाती है शुक्र ग्रह को। भाई मंगल को नहीं कहा जाता, बुध को नहीं कहा जाता, बृहस्पति को नहीं कहा जाता। भाई देखो अगर शुक्र की बात आ जाए तो एक तो भोर का तारा, याद रखना भोर का तारा यानी कि भोर का तारा हो जाएगा, फिर आएगा जुड़वा ग्रह, जुड़वा ग्रह पूछ लिया गया, या क्योंकि देखो घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जुड़वा ग्रह कौन हो गया? शुक्र हो गया। सूर्य का तारा यानी कि सूर्य का तारा कौन हो गया? फिर आ जाएगा शुक्र का, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट के क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है, टुंड्रा है क्या? ये भाई शीत मरुस्थल ही है, और शीत मरुस्थल आपको पता ही है जहाँ प्रदेश सदा बर्फ से ढके होते हैं, वो होते हैं शीत मरुस्थल। ये क्वेश्चन इस तरह आ सकता है कि शीत मरुस्थल क्या होते हैं या शीत मरुस्थल कहाँ पर है, तो ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं, वायुमंडल की सबसे निचली परत आपको कौन सी है? भाई शीत जब वायुमंडल की परत की बात आती है तो वो हो जाती है क्षोभ मंडल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इसी के ऊपर यानी कि क्षोभ मंडल के इस तरह से पूछा जाता है कौन सी परत ऐसी है जिसके ऊपर क्या हवाई जहाज उड़ता है और जिसमें क्या नाम हवाई जहाज को उड़ाया नहीं जाता, वो होती है क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल के ऊपर उड़ती है और जिसमें बादलों की यानी कि बादलों की गतिविधि होती है वो भी क्षोभ मंडल है। और ये 18 किलोमीटर तक आपको पता ही है, एक तरह से परत की ऊंचाई ध्रुवीय एक तरह से मान के चलिए आठ से 18 के आसपास की होती है।
चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। भारत का सबसे उच्च पठार कौन सा है? भाई आपको पता है लद्दाख का पठार, यानी कि लद्दाख, इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भाई आप इसमें बताया क्या लगा देंगे बच्चे? दक्कन का पठार। दक्कन का पठार नहीं है तो दक्कन का पठार गलती से मत लगा देना कि दक्कन का पठार लगा दो, इसका ऑप्शन है option number C. Question number हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारा है सोलह। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी। भाई प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी आपको पता है गोदावरी है। और प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी क्यों है? दक्षिण भारत की गंगा, जो दक्षिण भारत में क्या है, गंगा को कहा जाता है। यह नदी नासिक से एक आपको पता होगा, नासिक के महाकालेश्वर से निकलती है, ठीक है। तो इस तरह से एक गोदावरी को यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा डी। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं, पश्चिमी घाट के उत्तर भाग को किस नाम से जाना जाता है? कोंकण तट, यानी कि कोंकण। और आपने देखा होगा कोंकण रेलवे को पश्चिमी घाट के इसलिए इम्पोर्टेंट भी माना जाता है। जब ट्रेन की बात आती है तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या कह रहा है? अट्ठारह, वेब प्रोग्राम जो किसी व्यक्ति द्वारा पढ़ा जा सकता है उसे क्या कहते हैं? भाई प्रोग्राम जब किसी व्यक्ति द्वारा पढ़ा जा सकता है तो क्या कहा जा सकता है? ह्यूमन, ह्यूमन कोड, यानी कि ह्यूमन कोड होगा, तो यानी कि हो जाएगा बी। भाई प्रोग्राम कोड तो प्रोग्राम पढ़ता है, ह्यूमन कोड ह्यूमन ही पढ़ेगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है, निम्न में से कौन सा भारत के निम्न कृषि उत्पादकों के लिए उत्तरदायित्व नहीं है? यानी कि उत्तरदायित्व नहीं है तो यानी कि इंपॉर्टेंट नहीं है तो वो होगा सरकारी कृषि, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कहना है, निम्नलिखित में कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी घाट से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो वो है ऑप्शन नंबर सी तूतीकोरिन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आपका आंसर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। दक्ष सॉरी दिल्ली में सर्दियों के समय वर्षा होती है तो उसे क्या कहते हैं? पश्चिमी विक्षोभ, यानी कि आपको पता ही जब मौसम आता है, चलिए आपसे एक ये डायग्राम देखते हैं, डायग्राम पूछते हैं। ये जो है मौसम इस तरफ से आता है ऐसे, या मौसम इस तरफ से आता है ऐसे? आ, कमेंट सेक्शन में लेफ्ट टू राइट आता है, राइट टू लेफ्ट आता है, ये भी आपको पता होना चाहिए आगे अगर आप अच्छी तैयारी कर रहे हो तो। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या क्या है, समूह उपभोग का अर्थ क्या है? समूह उपभोग का अर्थ है घरेलू खरपतवार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बाईस का ए हो जाएगा इसका आंसर।
क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं, राष्ट्रीय आय को और किस नाम से जानते हैं भाई? राष्ट्रीय आय को एन ओ, राष्ट्रीय आय को एक तरह से देखो, अब यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाएगा। राष्ट्रीय आय में साधारण लागत पर होती है, ये तो आपको पता ही है साधारण लागत पे होती है। साधारण लागत में जी एन पी भी दिख रखा है और एन एन पी भी दिख रहा है, तो एन एन पी हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन नंबर तेईस का सी हो जाएगा, एन एन पी साधारण लागत। याद रखना साधारण लागत पे होती है राष्ट्रीय आय। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या कह रहा है, भारत के सॉरी भारत में राज्यों के लिए राजस्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये हो जाएगा बिक्री कर। भाई बिक्री कर को इम्पोर्टेंट माना है और बिक्री कर आपको पता ही है केंद्र और राज्य के द्वारा लगाया गया होता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आपका यही काम है, क्योंकि आपको हम जब पेपर एक तरह से प्रोवाइड करा रहे हैं और आपको एक पॉजिटिव वेव दे रहे हैं, तो आपको क्या करना है, बस इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और बच्चों ये ध्यान रखना, अगर आप देखो बीएड में किसी भी स्थान को पाने के लिए कर रहे हो तैयारी, तो आप सिंपल वे में एक बार पेपर देख लो, चल जाएगा आपका काम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है, निम्न में से किस वर्ष में भारत के जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करी थी? तो आपको पता ही है भारत में मेजबानी कब हुई है भाई, मेजबानी की बात है दो हज़ार बाईस में, यानी कि अभी जो आपका गया है मेजबानी उसी में करी है। एक चीज़ ध्यान रखना, यूपी में जब इस तरह के क्वेश्चन पूछे ना कि कब करिए, तो वो उसी साल को मानते हैं, यानी कि अगर तेईस में कोई क्वेश्चन पूछ ले तो दो हज़ार तेईस ही होगा उसका आंसर। ये आप ट्रिक मान के चलिए एक तरह से। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या वैकल्पिक मुद्रा का एक उदाहरण है? भाई वैकल्पिक मुद्रा का उदाहरण चेक है, ठीक है, क्योंकि वैकल्पिक मुद्रा में उसमें कोई भी चीज़ नहीं, वैसे तो बॉन्ड भी आ सकता है पर बॉन्ड इस तरह का नहीं है, नोट करेंसी सिक्के ये आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे, पर चेक जो होती है वो आपकी अमाउंटेड नहीं है, वो जब तक पास नहीं होगा तब तक वो अमाउंटेड नहीं है, क्योंकि बॉन्ड में तो अमाउंट होती है, सब कुछ होता है, एक फाइनल तरह से माना जाता है बॉन्ड को। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं। सत्ताईस क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में वास्तविक विकास दर लक्षित विकास दर से कम होती थी, सॉरी कम थी, तो वो था उसका चौथी पंचवर्षीय योजना, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं, संविधान की किस तिथि के पूर्णतः बनकर तैयार हुआ? आपको पता है जब संविधान बनके तैयार हुआ तो वो था 26 नवंबर 1949, और इसी को क्या कहते हैं, संविधान। चलो आप आज छोड़ो, मैं इसको आपसे पूछता हूँ कि ये किस नाम से और जाना जाता है। भाई एक तो हो गया संविधान बन के तैयार होना, और संविधान लागू कब हुआ? वो हुआ हमारा 26 जनवरी 1950। और 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि कांग्रेस ने एक बार ये तय किया था कि 26 जनवरी को हम क्या करेंगे, बताओ। ये भी आपको पता होना चाहिए, जब आप हिस्ट्री पॉलिटिकल पढ़ते हो तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि 26 जनवरी को क्या क्यों और अगर पूछ लीजिए यहाँ पे वर्डिंग चेंज हो जाए कि किस संविधान किस तिथि को पूर्णतः लागू हुआ, तो वो था 26 जनवरी को आ जाएगा। और बन के तैयार हुआ 26 नवंबर को। 26 नवंबर को किस नाम से जाना जाता है, जल्दी बताइए। 26 नवंबर को और किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा उनतीस, भारत में राष्ट्रीय शक्ति का प्रमुख स्रोत क्या है? राष्ट्रीय शक्ति का सॉरी राष्ट्रीय बोलो, राजनीतिक शक्ति का प्रमुख स्रोत क्या है? क्योंकि देखो राष्ट्र अभी इसकी 28 की बात करें तो 28 में ही एक तरह से राष्ट्रीय शक्ति के लिए जब कदम उठाए गए थे उसी टाइम पर ये छब्बीस जनवरी, छब्बीस नवंबर, छब्बीस नवंबर तक पूरा तिथि है। और आपकी दो तीन डेट याद रखना, 25 जनवरी, 24 जनवरी, 22 जनवरी, ये भी डेट आपकी याद रख लेना, ठीक है। चलिए अब अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस में। भारत के राजनीतिक शक्ति का प्रमुख स्रोत कौन है? तो प्रमुख स्रोत आपको पता ही है, भारत की जनता, ठीक है। इसमें कहा गया हम भारत के निवासी हैं, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं, शिक्षा शब्द किससे संबंधित है? भाई शिक्षा आपको पता है समवर्ती सूची है। कोई अभी बहुत सारी जगह हम जो बहस करते हैं ना, अगर आप अच्छी तरह कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ लो, खाली क्वेश्चन कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ लो, क्यों हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो लॉयर्स होते हैं वो जरा सी देर में सारे मुद्दे को चेंज कर देते हैं और वो सामने वाले जो जज बैठा है उसे भी हक्का बक्का कर देते हैं कि सर ये जो चीज़ें चीफ जस्टिस यानी कि लॉर्डशिप इसमें ये चीज़ दी गई है, कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज़ लिखी हुई है, आप इस चीज़ को अप्लाई करिए। अब वो जब चीज़ हम पढ़े ही नहीं है कभी, हमने सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ लिया ऊपर ऊपर से, और कॉन्स्टिट्यूशन को जब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के क्यों उनकी फीस एक एक यानी कि एक एक बार की लाखों लाखों होती है, क्योंकि उन्हें पता है सारे चीज़ें, उन्होंने बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन को आईपीसी को इस तरह से चार्ट रखा है। अगर आप तार्किक रूप से यानी कि बिल्कुल लूप फॉल से ढूंढ के चलो तो उसमें से वो निकाल देते हैं, यानी कि उनका काम है आ, आप जैसे वो कहते हैं ना भूस में से सुई निकालना या तिनका निकालना, वो वाली कहानी इम्पोर्टेंट है। क्यों लोग बात कहते रहते हैं कि ये ये होना चाहिए शिक्षा में, ये होना चाहिए। भाई अगर लेके चलते हैं समवर्ती सूची है, समवर्ती सूची आपको पता ही है चेंजिंग वाली नहीं होती एक तरह से, तो इस चीज़ का ध्यान रखना।
कहने को बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट मान जाती है, पर समवर्ती सूची में है एजुकेशन। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखते हैं, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के मौलिक अधिकार की विशेष रूप से प्रतिबंधित हो सकते हैं? तो वो हो जाएगा अनुच्छेद तैंतीस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखते हैं, बत्तीस क्या कह रहा है, संपत्ति के अधिकार की वर्तमान स्थिति क्या है? भाई वर्तमान स्थिति आपको पता है सत्य जो 44 में संविधान संशोधन हुआ था, 42 है ये, ये याद रखना 42 इंपॉर्टेंट है। 42 है संविधान संशोधन, 42 में क्या हुआ है? 42 में आपको पता ही है, एक बार ज़िंदगी में एक बार, यानी कि आज तक की ज़िंदगी में एक बार संविधान में एक परिवर्तन हुआ है बहुत सी जगह। क्या किस में और चेंजेस किस में हुआ, जिसे हम एक तरह से प्रस्तावना कहते हैं। 44 में क्या हुआ है, 44 में संपत्ति का अधिकार जो हमारे जो आज छः हैं, पहले सात क्या थे, मौलिक अधिकार थे, उनको हटाकर एक 300 ए में डाल दिया गया है। याद रखना 301 ए में डाल दिया गया है। तो अब क्या है वो वैधानिक अधिकार, यानी कि वैधानिक अधिकार है। पहले इसके जरिए लोग बाग ये जो भू माफिया थे या फिर क्या नाम जो एक तरह से पैसे वाले थे, वो इसका गलत उपयोग कर रहे थे। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखते हैं, भारत के संविधान के अंतर्गत नीति निर्देश सिद्धांतों की मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी कि मुख्य उद्देश्य क्या है? भाई आपको पता है भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है, यानी कि अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है, और भाग कौन सा भाग है चार, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, लोक कल्याणकारी राज्यों की स्थापना, यानी कि लोक कल्याणकारी राज्यों की स्थापना की बात करता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं, राष्ट्रपति के निर्वाचन में विजय उम्मीदवार के लिए प्राप्त करना आवश्यक है। क्या प्राप्त करना आवश्यक है? कुल करे गए मतों का पचास प्रतिशत से अधिक और कुल मतों का बहुमत। और आपको पता ही है जब क्या नाम जब राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में एक चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, पहला दूसरा तीसरा, वो तो आपको चलो यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है, जब आप पॉलिटिकल पढ़ोगे तब इंपॉर्टेंट आएगी कि जब अगर कोई भी पहला लैप्स कर जाता है, जैसे आपको वोट डालने जाते हो तो यहाँ पर ऐसा नहीं होता, पहले पहला नंबर इसे दूंगा मैं, दूसरा नंबर इसे दूंगा, तीसरा नंबर इसे दूंगा, चौथा नंबर इसे दूंगा, ठीक है। और मान लीजिए एक उम्मीदवार ने यहाँ से हटा दिया तो फिर वही क्रम से हो जाएगा, यानी कि जो मेरा दूसरा नंबर वाला था वो इसे चल जाएगा, दूसरे नंबर तीसरे नंबर। इस तरह से आपको पॉलिसी में जब वो आप पढ़ोगे तब समझ में आ जाएगी, ठीक है। ये बात जो मैं पॉलिटिकल वाले स्टूडेंट हैं उन्हें समझ में आ गई होगी, क्योंकि जो क्योंकि ये सब हमने पढ़ रखा है पॉलिटिकल में, तो ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं, गुट निरपेक्षता से तात्पर्य, गुट निरपेक्षता से तात्पर्य क्या है? भाई शक्ति के पूंजियों से तटस्थता, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर।
क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं, भारत के राष्ट्रीय संघ का सदस्य कब बना, यानी कि राष्ट्रीय संघ का सदस्य कब बना? 45 में। और 45 में ही बहुत सारी चीज़ें आई हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट याद रख लेना। <coughs> सॉरी, तो क्या हो गया, 45 इंपॉर्टेंट हो गया। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं, विश्व व्यापार संगठन का मुख्य उद्देश्य क्या है? भाई जब इस तरह की बात आए तो ये देखना, विश्व व्यापार का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो वो है व्यापार की मात्रा को वृद्धि करना, प्रतिबंधों को समाप्त करना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इसमें कहीं दिख रहा होगा कि सबको मेला जुला के लेके चलना, तो वो भी बात होती है जब भी विश्व की व्यापक सॉरी व्यापार की या विश्व L W H O W T O W इस तरह की जब बात आए तो उनका मतलब ये है कि सबको एक साथ लेके चलना, लड़ाई झगड़ा ना करना, ये पॉलिसी हम बनी थी। क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा पुरस्कार खेल के क्षेत्र में शिक्षकों के लिए दिया जाता है? आपको पता ही है एक ही पुरस्कार है, वो है द्रोणाचार्य पुरस्कार। और द्रोणाचार्य पुरस्कार क्यों दिया गया है भाई? अर्जुन के गुरु कौन थे? द्रोणाचार्य जी थे। और द्रोणाचार्य जी को एक तरह से किसके रूप में माना जाता है? गुरु के रूप में माना जाता है, गुरु यानी टीचर के रूप में माना जाता है, तो इसलिए खेल के पुरस्कार में द्रोणाचार्य पुरस्कार इंपॉर्टेंट होता है। अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित? दादा साहब फाल्के अवार्ड तो आपको पता ही है भाई, मूवी से संबंधित है। साहित्य अकादमी ये साहित्य से संबंधित है, ये दोनों खेल से संबंधित है, तो इसमें भी गुरु के लिए ये दिया जाता है। चलिए एक चीज़ और ध्यान रखना, अगर पूछा जाए तो दादा साहब फाल्के अवार्ड किसे मिला है इस बार का 2023 का, ये पूछा जा सकता है। ये पुरस्कार तो आप चारों लिख, लिख लेना, और इसमें भी पता है क्या करना है आपको, 2023 में किस किस को मिले हैं ये लिख के रख लेना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं, अर्थशास्त्र का नोबेल किसको द्वारा दिया नहीं, किसके द्वारा दिया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए, ये जो जाता है स्वीडिश सेंट्रल बैंक, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 क्या है, सैंपल इन द टाइगर पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा सैयद माउंट गोरमैन, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, सॉरी सी। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 41 देखते हैं, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो में स्थित है, एक आधिकारिक देखो आवर्जन यानी कि आधिकारिक आवर्जन चेक पोस्ट के रूप में घोषित किया गया। तो वीर सावरकर जो ये है हवाई अड्डा वो है कहाँ? तो आपको पता होना चाहिए ये पोर्ट ब्लेयर में है, और ये जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का है, और ये सबसे छोटा एक तरह से मान के चलिए जब घूमने जाते हैं लोग बाग तभी यूज़ होता है, नहीं तो नॉर्मल वे में कोई यूज़ नहीं करता इसे।
पर घूमने जाने वाले भी लोग बहुत हैं, तो इसलिए ये एक तरह से छोटी फ़्लाइट के रूप में माना जाता है। कम सीट वाला पैसेंजर एक प्लेन यूज़ करे जाते हैं ज़्यादातर में। सुनने में तो ये आता है, आगे हम जब जाएंगे तब भी देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। शंघाई कॉरपोरेशन संगठन कौन कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें आपको पता है शंघाई वाले में चीन हो जाएगा, रूस हो जाएगा, कजाकिस्तान हो जाएगा, उज्बेकिस्तान हो जाएगा, तजाकिस्तान हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं, दूरी मापने के लिए सबसे सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? भाई दूरी मापने के लिए सबसे बड़ी इकाई आपको पता ही है, सी हो जाएगा पेरिस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं। विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? रासायनिक नाम क्या है विटामिन बी का? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पायरिडॉक्सिन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं, गति के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो गति के नियम का आपको पता ही न्यूटन ने किया था, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं, डीटीपी। भाई डीटीपी तो सबको पता होगा, डीटीपी क्या होता है? डीटीपी आपको पता ही है, डीटीपी हम किस नाम से जानते हैं? डेस्कटॉप पब्लिशिंग, यानी कि डीटीपी। ठीक है, अब डीटीपी कोरियर वाला मत लगा देना। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं, दवा खाद्य पदार्थों के संरक्षण आदि के किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो वो कौन सा अम्ल होता है? इसका आंसर हो जाएगा बेंजोइक अम्ल, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, मस्तिष्क किसके द्वारा मिलकर केंद्रीय तंत्रीकरण तंत्र की स्थापना करता है? तो वो हो जाएगा, इसका आंसर क्या होगा भाई? इसका आंसर हो जाएगा आ, मस्तिष्क हो जाएगा इसका आंसर सी हो जाएगा इसका आंसर सी हो जाएगा मेरुरज्जु, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। एक मिनट, हाँ ये हो जाएगा सी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं, रंग वर्ण निधितता किस प्रकार को यानी कि रोग है? तो वो आपको पता ही है अनुवांशिक, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। और इसमें क्या होता है भाई, इस रोग की पीड़ित व्यक्ति को लाल हरे रंग का भेद नहीं कर पाता और यह रोग एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र होता है। याद रख लेना, लाल हरे रंग का भेद नहीं कर पाता है इसमें।
चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसके बाद आपकी रितु मैडम कराएगी। चीनी यात्री फाहियान किस शासक के समय भारत आया था? तो कौन था वो? चंद्रगुप्त द्वितीय। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत आया था। तो इसके बाद का सेक्शन कौन सा है? हिंदी का सेक्शन है, वो आपको रितु मैडम कराएगी। चलिए तो वीडियो को बच्चों लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आप सभी के लिए पेपर कराया जा रहा है जिससे आपको एक बीएड के एंट्रेंस में अच्छे रैंक मिले, अच्छे नंबर मिले और फिर आप अपने CTET की तैयारी करो। और CTET की तैयारी कैसे करनी है? PARIKSHA SAHPATHI चैनल से ही करनी है आपको। पहले अपने बीएड की तैयारी करो, बीएड में अच्छे नंबर लाओ, बीएड के लिए अपने ज्वाइन यानी कि एक तरह से एडमिशन लो और उसके बाद CTET की तैयारी, यूपी टेट की तैयारी भी यहीं से आपको करनी है। ठीक है बच्चों, और फिर आप आगे हमसे जुड़ते चले जाएंगे जब हम एक दूसरे के सहयोग में आ जाएंगे। चलिए तो अब आपको रितु मैडम को देता हूँ, रितु मैडम आपको कवर कराएगी नेक्स्ट सेक्शन।
चलिए अभी इस जो पार्ट आपने किया है वो आपने खंड ए का जनरल साइंस का आपने पार्ट किया था जो कि आपको एक सर ने करवाया है। अब जो आपका पार्ट स्टार्ट होगा खंड बी जो आपका है भाषा हिंदी, भाषा हिंदी यानी लैंग्वेज जो आपकी हिंदी है उसके क्वेश्चन हम करेंगे। क्वेश्चन फिफ्टी, पचास क्वेश्चन आपके जो आते हैं लैंग्वेज से आपके आते हैं हिंदी जो कि आपकी भाषा होती है हिंदी। अब हम करेंगे खंड बी लैंग्वेज जो आपकी होती है लैंग्वेज आपकी हिंदी है। चलिए अब इसके क्वेश्चन करते हैं। अब हम टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये आपका दिया गया निर्देश है, प्रश्न संख्या इक्यावन और बावन, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द चुनिए। आपको क्या चुनने हैं? विलोम शब्द आपको चुनने हैं। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन अब आपका है अभिसरण। तो जो अभिसरण है, अभिसरण का विलोम शब्द आपको चुनना है। अब अभिसरण का विलोम शब्द क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन ए अब आपका है सायास, ऑप्शन बी अपसरण, ऑप्शन सी प्रसारण, ऑप्शन डी प्रतिरक्षण। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? अपसरण। तो अभिसरण का जो आपका राइट आंसर है यानी विलोम शब्द जो होता है अभिसरण का अपसरण जो होता है विलोम शब्द होगा अभिसरण का। तो क्वेश्चन फिफ्टी वन का ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, सुसुप्त, ये आपका दिया गया है सुसुप्त, तो इसका विलोम शब्द क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट है श्रेष्ठ, ऑप्शन बी जागृत, ऑप्शन सी मृत, ऑप्शन डी कृतज्ञ। तो राइट आंसर क्या है आपका? जागृत। तो क्वेश्चन फिफ्टी टू का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, यह आपका दिया गया क्वेश्चन। निर्देश है प्रश्न संख्या तिरपन और चौवन, निम्न वाक्यों में से सही वाक्य आपको चुनना है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री आपका दिया गया ऑप्शन है अब आपका गत रविवार को वह मुंबई जाएगा। ऑप्शन बी आने वाले रविवार को वह मुंबई जाएगा। ऑप्शन सी आगामी रविवार को वह मुंबई जाएगा। ऑप्शन डी पूर्वार्ध रविवार को वह मुंबई जाएगा। तो राइट आंसर क्या है आपका? आगामी रविवार को वह मुंबई जाएगा। क्वेश्चन फिफ्टी थ्री का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है फिफ्टी फोर, ऑप्शन है अब आपका है आपकी शंकाओं का निराकरण हो जाना चाहिए। ऑप्शन बी आपकी शंकाओं का समाधान हो जाना चाहिए। ऑप्शन सी आपकी शंकाओं का सम्मान हो जाना चाहिए। ऑप्शन डी आपकी शंकाओं का वरदान हो जाना चाहिए। तो राइट आंसर क्या आपका? आपकी शंकाओं का समाधान हो जाना चाहिए। क्वेश्चन फिफ्टी फोर का ऑप्शन ए जो ऑप्शन बी जो होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर निर्देश आपको दिया गया प्रश्न संख्या पचपन और छप्पन, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द आपको चुनना है, वन वर्ड आपको चुनना है। और क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव, दिशाएं ही जिनके वस्त्र है, जो दिशाएं है जिनके वस्त्र है। ऑप्शन ए विशंबर, ऑप्शन बी दिक्पाल, ऑप्शन सी पैगंबर, ऑप्शन डी दिगंबर। तो दिशाएं ही जिनके वस्त्र है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका है दिगंबर। क्वेश्चन फिफ्टी फाइव का ऑप्शन डी दिगंबर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, युद्ध की इच्छा रखने वाला, तो युद्ध की जो इच्छा रखने वाला है वो क्या है? ऑप्शन फर्स्ट मुमुक्षु, ऑप्शन बी बहुसूत्र, ऑप्शन सी यु यु युयुत्सु, ऑप्शन डी मोकोक्तिक। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका है, राइट आंसर क्या होगा आपका? युयुत्सु। क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है फिफ्टी सेवन, आमलक का तद्भव शब्द है, जो आमलक है उसका जो तद्भव शब्द होगा वो क्या है? ऑप्शन ए आदर्शिका, ऑप्शन बी आम्र, ऑप्शन सी आपाक, ऑप्शन डी आंवला। तो राइट आंसर क्या आपका? आंवला। क्वेश्चन फिफ्टी सेवन का यानी आमलक का जो तद्भव होता है वो आंवला आपका होता है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, तिनका का तत्सम शब्द है, जो तिनका है उसका जो तत्सम शब्द होगा ऑप्शन फर्स्ट तृण, ऑप्शन बी तिक्ती, ऑप्शन सी ताम्र, ऑप्शन डी त्वरित। तो राइट आंसर क्या आपका? तृण। तिकना का जो तत्सम शब्द होगा वो तृण आपका होगा। क्वेश्चन फिफ्टी एट का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, विशेषण की विशेषता बताने वाला शब्द बताइए बच्चों। तो विशेषण की जो विशेषता बताता है वो शब्द आपको बताना है।
तो विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? पर विशेषण कहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट आपका है क्रिया विषय, ऑप्शन बी पर विशेषण, ऑप्शन सी विशेष्य, ऑप्शन डी सर्वनाम। तो क्या कहते हैं? उसे कहते हैं पर विशेषण। पर विशेषण आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन का ऑप्शन बी राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आपका है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, परिक्षमी शब्द में कौन से विशेषण का बोध होता है? ऑप्शन ए संख्यावाचक, ऑप्शन बी परिणामवाचक, ऑप्शन सी परिमाणवाचक, ऑप्शन डी गुणवाचक। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर है आपका गुणवाचक। क्वेश्चन सिक्सटी में ऑप्शन डी यानी गुण का क्या हो रहा है? गुण का इसमें आपका बोध हो रहा है, तो गुणवाचक ये आपका राइट आंसर है। परीक्षण जो आपका परीक्षमी शब्द है उसमें गुणवाचक विशेषण आपका है। तो संज्ञा के गुण अथवा दोषों का आपका क्या हो रहा है? बोध होता है, तो उसे क्या कहते हैं? गुणवाचक कहते हैं। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सिक्सटी वन, मंदिर का पर्यायवाची है। तो जो मंदिर है उसका पर्यायवाची क्या होगा? ऑप्शन ए देवघर है, ऑप्शन बी परमधाम, ऑप्शन सी निर्वाण, ऑप्शन डी परमपद। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? देवघर है। क्वेश्चन सिक्सटी वन का ऑप्शन ए देवघर है आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है, नेक्स्ट है आपका सिक्सटी टू, तृष्णा का पर्यायवाची है। ऑप्शन ए मकरंद, ऑप्शन बी सहचर, ऑप्शन सी रसिका, ऑप्शन डी लिप्सा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? लिप्सा। तो तृष्णा का पर्यायवाची क्या है? लिप्सा आपका होगा। नेक्स्ट अब आपका है सिक्सटी थ्री क्वेश्चन अब आपका राजपुत्र में कौन सा समास है? ऑप्शन ए बहुव्रीहि, ऑप्शन बी द्विगु, ऑप्शन सी तत्पुरुष, ऑप्शन डी कर्मधारय। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? तत्पुरुष। क्वेश्चन सिक्सटी थ्री का ऑप्शन सी तत्पुरुष जो होगा राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सिक्सटी फोर, अब आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, सच्चिदानंद शब्द का संधि विच्छेद है। ऑप्शन ए सत प्लस चित प्लस आनंद, ऑप्शन बी सच्चिद प्लस आनंद, ऑप्शन सी सच्ची प्लस दानंद, ऑप्शन डी सतो प्लस the plus आनंद। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है सत प्लस चित्र प्लस आनंद। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? ऑप्शन ए अद्भुत, ऑप्शन बी भयानक, ऑप्शन सी अब आपका है बीभत्स, ऑप्शन डी रौद्र। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर आपका है बी बस। क्वेश्चन 65 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है 66 क्वेश्चन अब आपका दिया गया है, सूरज को दीपक दिखाने का अर्थ है। ऑप्शन ए रोशनी में अंधकार होना, ऑप्शन बी किसी व्यक्ति की तच प्रशंसा करना, ऑप्शन सी प्रभाव स्थापित करना, ऑप्शन डी सम्मान बढ़ाना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? किसी व्यक्ति की तच प्रशंसा करना। क्वेश्चन 66 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 67, निम्नलिखित में से कौन सी द्रविड़ परिवार की भाषा है? Option A Odia, option B Bangla, option C Asamiya, option D Kannada. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? कन्नड़। क्वेश्चन 67 का ऑप्शन डी कन्नड़ जो है आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका निर्देश है प्रश्न संख्या अड़सठ और उनहत्तर, निम्नांकित प्रश्नों में शुद्ध वर्तनी विकल्प का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 68 अब आपका है भौगोलिक। ऑप्शन है भौगोलिक, ये आपका चार तरह से आपको दिया गया, भौगोलिक, भूगोलिक और भूगोलिक। तो राइट आंसर आपको बताना है। राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए भौगोलिक। क्वेश्चन 68 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 69, प्रफुल्लित, प्रफुल्लित, प्रफुल्लित आपको दिया गया है, तो कौन सा इसमें आपका सही होगा? ऑप्शन सी जो आपका है प्रफुल्लित, ये आपका राइट होगा। नेक्स्ट अब आपका है क्वेश्चन दिया गया आपका निर्देश है प्रश्न संख्या 70, नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। क्वेश्चन 70 अब आपका स्टार्ट होता है। स्वावलंबन मनुष्य को आत्मनिर्भर ही नहीं बनाता बल्कि उसमें डैश भी जागाता है। ऑप्शन ए विवेक, ऑप्शन बी आत्मविश्वास, ऑप्शन सी परीक्षा, ऑप्शन डी आत्मबल। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? आत्मविश्वास। तो क्या जगाता है? आत्मविश्वास जगाता है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 71 क्वेश्चन अब आपका है, बीड़ा उठाना से तात्पर्य है। ऑप्शन ए दृढ़ संकल्प करना, ऑप्शन बी भार उठाना, ऑप्शन सी मेहनत करना, ऑप्शन डी कठोर परिश्रम। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? दृढ़ संकल्प करना। क्वेश्चन नंबर 71 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 72 क्वेश्चन अब आपका है, मनोज का पीसीएस में चयन हो गया, समझो उसने गढ़ जीत लिया। गढ़ जीतना जाने का अर्थ है ऑप्शन ए युद्ध जीत जाना, ऑप्शन बी कब्जा कर लेना, ऑप्शन सी अनुभव प्राप्त करना, ऑप्शन डी कठिन कार्य पूरा करना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? गढ़ जीत जाने का अर्थ है कठिन कार्य पूरा करना। क्वेश्चन 72 का ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 73 क्वेश्चन अब आपका दिया गया है, ये आपका ड्रे अन न न और मैम कौन से व्यंजन है? ऑप्शन ए स्पर्श व्यंजन, ऑप्शन बी उत्क्षिप्त व्यंजन, ऑप्शन सी अंतस्थ व्यंजन, ऑप्शन डी अनुनासिक व्यंजन। तो कैसे व्यंजन हो गए ये आपके अनुनासिक व्यंजन। क्वेश्चन सेवेंटी थ्री का ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सेवेंटी फोर क्वेश्चन अब आपका है, वह आया और मैं चला गया, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? ऑप्शन ए संबंध बोधक, ऑप्शन बी विस्मयादि बोधक, ऑप्शन सी समुच्चय बोधक, ऑप्शन डी आधार बोधक। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर है समुच्चय बोधक। क्वेश्चन सेवेंटी फोर का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन अब आपका दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण है? ऑप्शन ए बारी बारी, ऑप्शन बी भीतर, ऑप्शन सी आज, ऑप्शन डी यथासंभव। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? आज। क्वेश्चन सेवेंटी फाइव का ऑप्शन सी आज जो होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य को पहचानना। ऑप्शन ए श्रीमती गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, ऑप्शन बी मेरे ऊपर कृपा करे, ऑप्शन सी मेरे घर के सामने पाठशाला है, ऑप्शन डी वहाँ भारी भीड़ थी। तो राइट आंसर क्या आपका? राइट आंसर आपका है मेरे ऊपर कृपा करे। क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन क्वेश्चन अब आपका है, निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। ऑप्शन ए प्रातःकाल होने पर चिड़िया चहचहाने लगती है, ऑप्शन बी सुबह पहली बस पकड़कर शाम तक लौट आओ, ऑप्शन सी जो विद्यार्थी परिश्रमी है वह अवश्य सफल होगा, ऑप्शन डी राजकुमार ने भाई को मार डाला और स्वयं राजा बन गया। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका है जो विद्यार्थी परिश्रमी है वह अवश्य क्या होते हैं? सफल होते हैं, सक्सेस आपके होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है सेवेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग रहित शब्द है? ऑप्शन ए संयोग, ऑप्शन बी विदेश, ऑप्शन सी अत्यधिक, ऑप्शन डी सुरेश। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? Option D Suresh. Question seventy eight का ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है सेवेंटी नाइन क्वेश्चन है, गर्भ शून्य शब्द में समास है। गर्भ शून्य शब्द में समास है। ऑप्शन ए कर्म तत्पुरुष, ऑप्शन बी करण तत्पुरुष, ऑप्शन सी संप्रदान तत्पुरुष, ऑप्शन डी अपादान तत्पुरुष। तो राइट आंसर क्या है आपका? करण तत्पुरुष। क्वेश्चन सेवेंटी नाइन का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है एटी, सब्ज बाग दिखाना का अर्थ है। ऑप्शन ए प्रभाव स्थापित करना, ऑप्शन बी लालच देकर बहकाना, ऑप्शन सी विवेक खो देना, ऑप्शन डी होश उड़ जाना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? लालच देकर बहकाना। क्वेश्चन एट्टी का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटी वन, ये आपका दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? ऑप्शन ए अधि प्लस कांस, ऑप्शन बी अनु प्लस दित, ऑप्शन सी प्राणा प्लस याम, ऑप्शन डी त्रिपुर प्लस अली अरी। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है त्रिपुर प्लस अरी। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 82, पंचानन में कौन सा समास है? ऑप्शन ए तत्पुरुष, ऑप्शन बी बहुव्रीहि, ऑप्शन सी द्विगु, ऑप्शन डी कर्मधारय। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन बी बहुव्रीहि। क्वेश्चन 82 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। पंचानन में जो समास है वो बहुव्रीहि समास है। इसमें क्या हो रहा है? समास में जो है आपका दोनों पद क्या होते हैं? दोनों पद आपके प्रधान ना होकर किसी तीसरे या फिर जो आपका तीसरे जो पद होता है उसकी ओर क्या करते हैं? संकेत करते हैं। तो वहाँ क्या होता है? बहुव्रीहि समास आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर 83, तीन तेरह करना का अर्थ है। ऑप्शन ए पृथकता की बात करना, ऑप्शन बी जैसे को तैसा, ऑप्शन सी गुस्सा करना, ऑप्शन डी पूरी तरह फट जाना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका पृथकता की बात करना, यानी तीन तेरह करना, यानी पृथकता क्या करना? अलग करना। पृथकता होता है पृथक करना। पृथक क्या होता है? पृथक यानी अलग करना। पृथक क्या होता है? पृथक का मतलब होता है अलग करना। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84, हंसे के ब्याह में खरपे का गीत कहावत का अर्थ है। ऑप्शन ए शादी में गीत गाना, ऑप्शन बी जश्न मनाना, ऑप्शन सी असंगत बातें करना, ऑप्शन डी निचले स्तर की बातें करना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? असंगत बातें करना। कैसी बातें करना? असंगत। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, क्वेश्चन नंबर 85 अब आपका है देव देव अर्पण का संधि विच्छेद होगा। तो संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन ए देव प्लस अर्पण, ऑप्शन बी देवी प्लस अर्पण, ऑप्शन सी देव प्लस अर्पण, ऑप्शन डी देवीय प्लस पन। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका है ऑप्शन बी देवी प्लस अर्पण। क्वेश्चन 85 का ऑप्शन बी जो देव देवी अर्पण का जो संधि विच्छेद होता है वो आपका देवी प्लस अर्पण होता है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, पुस्तकीय शब्द में प्रत्यय बताइए। जो पुस्तकीय शब्द आपका दिया गया उसमें प्रत्यय आपको बताना है। तो प्रत्यय क्या होगा? ऑप्शन ए की, ऑप्शन बी यह, ऑप्शन सी ई, ऑप्शन डी ई है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ई है। तो जो आपका प्रत्यय होता है वो आपका ई है आपका होगा, यानी प्रत्यय जो होता है आपका बाद में आपका जुड़ता है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर एटी।
सेवन आपका है, स्वतंत्रता सबको प्यारी होती है, वाक्य के रेखांकित रेखांकित जो शब्द है उसका संज्ञा भेद है। ऑप्शन ए जातिवाचक संज्ञा, ऑप्शन बी भाववाचक संज्ञा, ऑप्शन सी गुणवाचक संज्ञा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 87 का। राइट आंसर होगा आपका भाववाचक संज्ञा, यानी क्वेश्चन 87 का ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका 88 क्वेश्चन है, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? ऑप्शन ए उत्तम पुरुष, ऑप्शन बी मध्यम पुरुष, ऑप्शन सी अन्य पुरुष, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या आपका उत्तम पुरुष। क्वेश्चन नंबर 88 का ऑप्शन है उत्तम पुरुष आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका 89 क्वेश्चन दिया गया है, इसमें पूछा गया आपका विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे कहते हैं। ऑप्शन ए क्रिया विशेषण, ऑप्शन बी विशेष्य, ऑप्शन सी परविशेषण, ऑप्शन डी उपनाम। तो राइट आंसर क्या होगा आपका विशेष्य। क्वेश्चन 89 का ऑप्शन बी विशेष्य जो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90 दिया गया अब आपका मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं क्या कहलाती है? ऑप्शन ए संयुक्त धातु, ऑप्शन बी द्विकर्मक धातु, ऑप्शन सी साधित सकर्मक धातु, ऑप्शन डी समस्त धातु। तो राइट आंसर क्या आपका साधित सकर्मक धातु। क्वेश्चन 90 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर 91 आपका दिया गया प्रेम वाटिका किसकी काव्यकृति है? Option A Raskhan, option B Narhari Das, option C Alam, option D Bharatendu Harishchandra. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर है रसखान। क्वेश्चन 91 का ऑप्शन ए रसखान आपका राइट आंसर है। तो प्रेम वाटिका किसकी काव्यवृत्ति है? तो ये रसखान की काव्यवृत्ति है। इसकी जो रचना है आपकी रस रस खान की जो रचना है वो कब की गई? 1671 ईस्वी में की गई थी। कब की गई थी रचना? 1671 ईस्वी में की गई थी। इसकी जो काव्य कृति में जो भक्ति रस, भक्ति भक्ति रस और जो श्रृंगार है दोनों की प्रधानता होती है। भक्ति रस और श्रृंगार की, किसकी? जो श्रृंगार है दोनों की क्या होती है? दोनों की क्या की जाती है? दोनों श्रृंगार रस दोनों की प्रधानता होती है। दोनों की क्या होती है? प्रधानता होती है। तो क्वेश्चन 91 का ऑप्शन है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 92, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अली शब्द का अनेकार्थक नहीं है? ऑप्शन ए अब आपका है सखी, ऑप्शन बी भ्रमर, ऑप्शन सी रूपसी, ऑप्शन डी बिच्छू। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? रूपसी। क्वेश्चन 92 का ऑप्शन सी रूपसी जो होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है 93 क्वेश्चन अब आपका है त थ द ध स आदि का उच्चारण स्थान है। ऑप्शन ए तालव्य है, ऑप्शन बी दंत्य है, ऑप्शन सी मूर्धन्य है, ऑप्शन डी दंत्योष्य है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर है दंत्य, यानी दांत से बोलने वाले। क्वेश्चन 90 यानी जो आपके त थ द ध स है ये सभी क्या है? दांत से आपके बोले जाते हैं। किससे बोले जाते हैं? दांत से बोले जाते हैं। तो ये होगा आपका इनका जो उच्चारण स्थान है वो दंत्य, यानी ये सभी आपके दांत से बोले जाने वाली है। तो दांत का यूज़ आपका होता है, दांत इसमें यूज़ किया जाता है, दांत का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, निम्नांकित में कौन सा शब्द पुल्लिंग रूप रूप में प्रयुक्त नहीं होता? तो पुल्लिंग जो रूप है वो उसमें प्रयुक्त नहीं होता। ऑप्शन ए हाथी, ऑप्शन बी दही, ऑप्शन सी नदी, ऑप्शन डी पानी। तो जो पुल्लिंग रूप में प्रयुक्त नहीं होता वो शब्द आपको चुनना है, तो वो है आपका नदी। क्वेश्चन नंबर 94 का ऑप्शन सी नदी क्या है? स्त्रीलिंग आपकी है, तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन सी है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 95, ये आपका दिया गया सप्त प्लस ऋषि, इससे बनी संधि है। तो सप्त प्लस जो ऋषि है वो संधि कौन से बन रही है? यानी ऑप्शन ए दीर्घ, ऑप्शन बी यन, ऑप्शन सी व्यंजन, ऑप्शन डी गुण। तो सप्त प्लस जो ऋषि है इससे जो संधि बनती है वो कौन सी संधि होती है? गुण संधि होती है, यानी सप्त ऋषि ये क्या हो जाएगा? सप्त ऋषि आपका होता है, यानी गुण संधि आपकी होगी। कौन सी संधि होगी? गुण संधि आपकी होती है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है गुण। क्वेश्चन 95 का ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 96 क्वेश्चन अब आपका दिया गया है, बाढ़ पीड़ितों की सहायता के संबंध में पत्र लिखा जाता है। ऑप्शन ए लेखाधिकारी महोदय को, ऑप्शन बी जिलाधिकारी को, ऑप्शन सी कुलपति महोदय को, ऑप्शन डी आचार्य महोदय को। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर आपका है जिला अधिकारी को। किसको लिखा जाता है? ये आपका लिखा जाता है जिला अधिकारी को। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, ठेले पर हिमालय, ये आपका क्वेश्चन था 97, इसमें पूछा गया आपका ठेले पर हिमालय किस विधा की रचना है? ऑप्शन ए निबंध, ऑप्शन बी कहानी, ऑप्शन सी उपन्यास, ऑप्शन डी यात्रा व्रत। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ठेले पर जो हिमालय है वो किस विधा की रचना आपसे पूछा गया, तो किस विधा की रचना होगी? निबंध की। क्वेश्चन 97 का ऑप्शन है क्या आपका राइट आंसर है। तो ये आपका जो धर्मवीर भारती द्वारा रचित आपका निबंध है, किसके द्वारा? जो ठेले पर हिमालय है, ये जो रचना है ये आपकी <laughs> धर्मवीर भारतीय द्वारा जो निबंध था रचित उसकी थी। तो इस लेख इसमें जो लेखक है उसने नैनीताल से कौसानी की यात्रा का रोचक वर्णन आपका किया था। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है 98, इनमें से कौन सा कवि अष्ट छाप का नहीं है? Option A Surdas, option B Kumbhandas, option C Nanddas, option D Raidas. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर आपका है रैदास। क्वेश्चन 98 का ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अब आपका कोई क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 आपका दिया गया है, ये आपका क्वेश्चन है 99, किस वाक्य में अपादान कारक है? ऑप्शन ए राम ने रावण को तीर मारा, ऑप्शन बी मोहन से अब नहीं गाया जाता, ऑप्शन सी हिमालय से गंगा निकलती है, ऑप्शन डी चाकू से फल काटो। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर है आपका हिमालय से गंगा निकलती है। क्वेश्चन 99 का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी कौन सी है? ऑप्शन ए आंगन, ऑप्शन बी मुश्किल, ऑप्शन सी 25, ऑप्शन डी ईर्ष्या। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? आंगन। क्वेश्चन 100 का ऑप्शन ए आंगन जो आपका राइट आंसर है। चलिए अब आपका नेक्स्ट आपका पेपर टू अब आपका स्टार्ट होता है। सेकंड पेपर जो आपका है पेपर टू अब आपका स्टार्ट हो रहा है। अब हम करेंगे पेपर टू। चलिए पेपर टू में आपका ये आपका खंड ए यानी पार्ट ए आपका जो है खंड ए में आपका है तर्क शक्ति परीक्षण यानी रीजनिंग के क्वेश्चन अब आपके हो गए खंड ए यानी जो तर्क शक्ति परीक्षण अब हम करेंगे। चलिए अब क्वेश्चन अब आपका है निर्देश है प्रश्न संख्या एक से लेके तीन तक दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर शब्द संख्या को चुनिए। फर्स्ट आपका दिया गया है question S R P Q O N L M K J H I आपका दिया गया है। तो इसमें क्या आएगा आपका आगे? तो क्वेश्चन जो फर्स्ट था आपका इसमें क्या आएगा? इसमें देखिए ये आपका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है पी क्यू आर एस आपका है, एल एम एन ओ आपका है, I H I J K आपका है। तो यहाँ पर क्या आएगा? यहाँ पर आपका आएगा यानी ये आपका आई जे के एल I H H I J K पर आपका ख़त्म हो रहा, के के बाद आपका एल से स्टार्ट हो रहा, फिर यहाँ पर ओ पे ख़त्म हो गया, पी पे आपका स्टार्ट हो गया। तो एच से पहले क्या आता है आपका? एच से पहले आपका आएगा क्या आता है? एच से जो पहले आपका आएगा यहाँ पे आपका आएगा G F D E, D E यानी डी ई एफ जी, फिर आपका जी होगा, फिर आपके जी के बाद एच आई आपका स्टार्ट होगा, यानी ये इस तरह आपका, यानी इसमें आएगा जी एफ डी ई आपका आता है। ऑप्शन है अब आपका G E D F, option B G F E D, option C G F D C, option D G F D. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? Option D. चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, ग्यारह, क्वेश्चन सेकंड दिया गया आपका ग्यारह, ग्यारह के ग्यारह, एक सौ ग्यारह, एक सौ इक्कीस, एक सौ दस, ये आपका पंद्रह, दो सौ पच्चीस, दो सौ दस आपका दिया गया है। तो यहाँ पर आपकी जो नेक्स्ट आपकी जो संख्या है वो क्या आपकी आएगी, क्या आएगी, यानी ग्यारह की गुना हमने ग्यारह में की तो कितना आया, एक सौ इक्कीस आपका आया, और ग्यारह की मल्टीप्लाई हमने दस में की तो क्या आया, ग्यारह दाम एक सौ दस आपका आता है। इसी तरह इसकी पंद्रह की मल्टीप्लाई हमने पंद्रह में की, पंद्रह की मल्टीप्लाई इसमें दो सौ पच्चीस आपका है, और पंद्रह गुना चौदह अगर हम करते हैं, पंद्रह गुना चौदह, चलिए पंद्रह की यानी एक इसमें जो आपकी अगली संख्या आपकी होगी, यानी अगली संख्या आपसे पूछेगी, ग्यारह में चार आपने प्लस किया, कितने प्लस किया, चार आपने प्लस किया तो आपकी पंद्रह आ गई। पंद्रह में अगर आप चार ऐड करते हो, पंद्रह में अगर आपने चार <coughs> ये आपका यानी इसमें क्या आप इसमें ऐड करें, यानी जो अगली संख्या आपसे पूछी गई है, अगली जो संख्या होगी वो क्या होगी, तो अगली संख्या आपसे पूछी गई है जिसका आप स्क्वायर भी आप कर सकते हो। तो इसमें आप नौ, चलिए इसका क्या होगा आपका, इसमें ये आपका हो गया नौ, ये आपकी संख्या पहली, यानी नौ की मल्टीप्लाई हमने नौ में की एटी वन आपका आया, फिर नौ की गुना हमने, तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन है आपका राइट है नौ इक्यासी सत्तर आपका आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब हम नेक्स्ट आपका है question number third, question second. अच्छा क्वेश्चन जो सेकंड था आपका, ये आपका था क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी आपका है तीन सौ अट्ठारह, तीन सौ चौबीस, तीन सौ छः। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, स्वैपन वास्तविकता और तर्कसंगत। ऑप्शन ए तर्कसंगत से आगे क्या आएगा, ऑप्शन ए मिथ्या, ऑप्शन बी न्यायसिद्ध, ऑप्शन सी समझदार, ऑप्शन डी यथार्थ। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपका है मिथ्या। क्वेश्चन जो स्वैपन का यानी स्वैपन का क्या होता है, वास्तविकता से आपका होगा तो तर्क संगत, तर्क संगत होती है आपकी मिथ्या। क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन ए मिथ्या आपका राइट आंसर होगा, यानी तर्क संगत जो है आपका मिथ्या का विपरीत आपका है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, ये आपका दिया गया निर्देश है प्रश्न संख्या चार पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई संख्या श्रृंखलाओं में कौन सी एक संख्या सही नहीं है। तो जो संख्या सही नहीं है वो आपको बतानी है। ये आपका दिया गया दो छः अट्ठारह बत्तीस पचास बहत्तर और अट्ठानवे आपका दिया गया है। तो इस श्रृंखला में आपके <laughs> कौन सी आपकी सही नहीं है, तो सही आपसे पूछा गया है, सही कौन सी नहीं है इसमें आपकी, ये आपकी होगी। तो इसमें क्वेश्चन में आपसे पूछा गया यानी जो श्रृंखला में आपका सही नहीं है, तो संख्या में श्रृंखला में आपका सही छः नहीं है, यानी देखिए ये आपका अट्ठारह है दो, ये आपका होगा अट्ठारह जो होगा नौ दूनी अट्ठारह, बत्तीस भी आपका सोलह दूनी बत्तीस आपका होता है, और पच्चीस दूनी पचास आपका हो गया, बहत्तर यानी छत्तीस दूनी बहत्तर हो गया, और जो आपका अड़तालीस है ये आपका चवालीस दूनी क्या होता है आपका अट्ठानवे होता है। लेकिन ये आपका क्या होगा दो गुना तीन, यानी इसमें क्या आएगा आपका ऐड आपका तीन आपका होगा, दो गुना दो आपका अगर ये चार होता तो आपका चल जाता, लेकिन इसमें ये आपका क्या छः आपका है, तो इसमें आपका छः जो आपका वो श्रृंखला में सही आपका नहीं बैठता। तो ऑप्शन ए क्या होगा आपका सिक्स, ऑप्शन बी अट्ठारह, ऑप्शन सी बत्तीस, ऑप्शन डी पचास। तो राइट आंसर क्या आपका छः, क्वेश्चन फोर का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ये आपका दिया गया है क्वेश्चन फाइव में पाँच सौ इकतालीस, पाँच सौ चौदह, तीन सौ बारह, सात सौ तिरालीस, नौ सौ पैंतालीस और आठ सौ सोलह आपका दिया गया है। तो इसमें कौन सा श्रृंखला में सही नहीं होगा, तो ये आपसे पूछा गया श्रृंखला में जो सही नहीं है वो आपको बताना है। श्रृंखला में जो सही नहीं है वो आपको इसमें बताना है। तो सही नहीं क्या उसमें, जैसे पाँच सौ इकतालीस में जैसे आपको क्या कर रहा है ये आपका पाँच सौ इकतालीस दिया गया, तो पाँच सौ इकतालीस ये आपका पाँच हो गया, तो ये क्या हो गया आपका चार और एक आपका पाँच होता है, चार प्लस एक क्या हो गया आपका पाँच हो गया। इसी तरह आपका पाँच सौ चौदह, तो पाँच सौ चौदह क्या आपका पाँच हो गया, इसमें आपका चार एक प्लस चार आपका हो गया, ये भी आपका पाँच बैठता है। फिर आपका तीन सौ बारह आपका दिया गया, तीन सौ बारह यानी तीन आपका हो गया, ती ये आपका तीन हो गया, यानी ये आपका पाँच सौ इकतालीस था, पाँच आपका हो गया पाँच सौ इकतालीस।
पाँच आपका हो गया, ये आपका होगा चार प्लस एक, फिर पाँच सौ चौदह आपका हो गया बच्चों, पाँच सौ चौदह यानी पाँच आपका हो गया, इसमें एक प्लस चार आपका पाँच होता है। फिर आपका तीन सौ बारह, तीन सौ बारह आपका तीन यानी एक प्लस दो आपका हो गया। फिर आपका सात सौ तिरालीस ये होगा आपका सात यानी सात प्लस चार क्या हो गया, सात आपका हो गया। फिर आपका नौ सौ पैंतालीस, नौ सौ पैंतालीस यानी नौ, नौ प्लस चार क्या होता है आपका नौ सौ पैंतालीस, आठ सौ सोलह आपका हो गया आठ, या आपका आठ हो गया यानी छः, एक प्लस छः जो कि आपका गलत होगा। तो इस श्रृंखला में आपका आठ सौ सोलह आपका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन सी में आपको आठ सौ सोलह मिला, यही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है, निर्देश है आपका प्रश्न संख्या छः सात, निम्नलिखित में से उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीन से क्या आपका भिन्न है। ऑप्शन ए अब आपका क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन है अब आपका खेल मैदान, option B cinema screen, option C नाटक मंच, ऑप्शन डी रबड़ मिटाना। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, रबड़ मिटाना। क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन डी रबड़ मिटाना जो आपका है अन्य तीनों से आपका भिन्न है। तो नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन का ऑप्शन है अब आपका दिया गया बत्तीस माइनस इकतालीस, बत्तीस माइनस इकतालीस आपका है बासठ माइनस चवालीस, छियालीस, अट्ठाईस और तैंतीस छप्पन आपका दिया गया है। ये क्या है आपका तैंतीस छप्पन आपका है। तो तीन, ये आपका जैसे तीन प्लस दो होता है कितना हो गया चार आपका हो गया, और चार प्लस वन, चार प्लस एक, इसी तरह छः प्लस दो इक्वल आपका हो गया चार प्लस चार। इसी तरह आपका छियालीस है, चार प्लस छः इक्वल दो प्लस आठ। इस तरह आपका तीन प्लस तीन इक्वल पाँच प्लस छः आपका हो गया। तो इसमें जो <coughs> ये आपका तीन प्लस दो चार आपका होता है, चार आएगा छः दूनी आठ, छः और दो आठ आपका आठ हो गया, चार चार दस ये आपका आठ और तीन और तीन छः आपका बैठता है। तो इसमें जो आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन सेवन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी आपका है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। तीन प्लस तीन जो आपका इज नॉट इक्वल क्या है आपका फाइव प्लस सिक्स आपका हो गया। ये देखिए आपका छः आपका, ये आपका तीन और दो पाँच बैठता है तो पाँच आपका चार दो आठ आठ हो गया, चार चार दस, आठ और दो दस आपका हो गया। तो तीन प्लस तीन is not equal to five. तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर एट आपका दिया गया एम पी का पुत्र है, क्यू पोती है ओ की, जो कि पी का पति है, एम ओ से किस प्रकार संबंधित है? तो एम जो है वो ओ से पूछा गया किस प्रकार संबंधित होगा। तो जो एम है बच्चों वो किसका, एम जो है आपका एम पी का पुत्र है और क्यू जो है वो पोती है ओ की, और पी का जो पति है वो कौन है, पी का, जो कि पी का पति है। तो एम पूछा गया कि ओ से किस प्रकार संबंधित होगी, तो किस प्रकार वो उसका क्या है, पुत्र। तो क्वेश्चन एट का ऑप्शन है पुत्र आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लड़कों की एक पंक्ति में अमर बाएं से सातवां और विवेक दाएं से बारहवां है। यदि वे अपना स्थान बदल लेते हैं तो अमर बाएं से बाईसवां हो जाता है। पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं? ऑप्शन ए उन्नीस, ऑप्शन बी इकतीस, ऑप्शन सी तैंतीस, ऑप्शन डी चौंतीस। तो कितने लड़के हो गए? तैंतीस। कितने लड़के हैं? तैंतीस लड़के हो गए। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। जो बताइए इम्पैशनेबल आपका दिया गया है, तो इम्पैशिबल जो आपका इम्पैसिबल भी आप बना सकते हो, इम्पॉसिबल भी आप बना सकते हो, इम इसमें आपका क्या नहीं है, वी आपका नहीं है, तो इम्पैसिव होगा, इम्पैशन भी आप बना सकते हो। तो इसका राइट आंसर आपका है क्वेश्चन टेन का ऑप्शन सी इम्पैसिव। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है, चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन अब आपका दिया गया है। क्वेश्चन इलेवन में पूछा गया दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाएगा? ये आपका कार्य करना, सुनना, विश्लेषण करना, अवलोकन करना, निर्णय करना और निर्णय करना। तो कौन सा शब्दों का जो सार्थक क्रम दर्शाएगा, कौन सा सार्थक क्रम पूछा गया है, तो सार्थक जो क्रम है वो कौन सा इसमें दर्शाएगा? तो इसमें अवलोकन करना, निर्णय करना आपका हो गया, इसके बाद आपका सुनना हो गया, सुनने के बाद आपका विश्लेषण करना और विश्लेषण के बाद निर्णय करना और निर्णय के बाद कार्य करना। तो इसका जो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी आपका राइट होगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये आपका दिया गया लुप्त संख्या आपको ज्ञात करनी है। ये आपका दिया गया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये आपका सत्ताईस हो गया, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस में से एक गया आपका सत्ताईस बैठ गया। इसी तरह आठ पंजे चालीस, चालीस में से दो आपने माइनस कर दिया तो अड़तीस आपका हो गया। तो यहाँ पर क्या आ गया, नौ छिक चौवन, चौवन में से अगर तीन आपका गया है तो यहाँ पर क्या फिफ्टी वन आपका आना चाहिए।
चौवन, चौवन में से तीन अगर आप माइनस करते हैं इक्यावन आपका आना चाहिए। हाँ, तो इसका इक्यावन आपका होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका फिफ्टी टू, ऑप्शन बी इक्यावन, ऑप्शन सी पचास, ऑप्शन डी उनचास। तो राइट आंसर क्या आपका? इक्यावन आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू का ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। यदि आपको दिया गया three star five star six equal नौ दो पाँच तीन छः दो चार चार नौ चार एक छः आठ, तब सात आठ दस क्या होगी? तो सात आठ दस आपसे पूछी गई है, ये आपका दिया गया है तीन पाँच यानी तीन स्टार पाँच स्टार छः आपका बना हुआ है, इक्वल क्या है आपका नौ दो पाँच तीन छः आपका दिया गया है। तो ये आपका था तीन छः, ये क्या था आपका इस तरह आपका बना हुआ था। तो इसमें जो नौ आपको दिया गया, नौ दिया गया तो तीन का अगर हम स्क्वायर करेंगे, तीन का स्क्वायर करा, फिर पाँच का स्क्वायर करा, तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर और छः का स्क्वायर अगर हम करते हैं, छः का स्क्वायर करते हैं तो ये आपका होगा नौ। ये आपका अगर पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आपका है और छः का करा तो छत्तीस आपका आया। इसी तरह अगर हमने दो स्टार चार स्टार नौ आपका हो गया तो ये हो गया आपका दो का अगर हम स्क्वायर करते हैं, फिर चार का हमने स्क्वायर करा, उसके बाद नौ का स्क्वायर करते हैं तो ये हो गया आपका चार, दो दूनी चार और चार चौक सोलह, नौ चौक नौ, नौ नम इक्यासी आपका हो गया। तो ये आपका आया। इसे अब आपको दिया गया सात का स्टार है, आठ का स्टार आपका हो गया और दस का स्टार, तो दस का दस आपका दिया गया है। तो इसमें ये आपका बनेगा, ये होगा सात का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर और दस का स्क्वायर, दस का स्क्वायर आपका हो गया। तो ये होगा आपका सात सत्ते उनचास आपका हो गया। फिर आठ आठ जो आपका होता है, अट्टू अट्टू क्या हो गया आपका चौंसठ आपका हो गया और दस की दस में करेंगे तो आपका सौ आपका हो गया। तो ये आपका आंसर आएगा। चलिए ये आपका ऑप्शन डी में मिलता है, ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर होगा क्वेश्चन थर्टीन का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। यदि सफ़ेद को नीला कहा जाए, नीले को लाल कहा जाए, लाल को पीला कहा जाए, पीले को हरा कहा जाए, हरे को काला कहा जाए, काले को बैंगनी कहा जाए और बैंगनी को नारंगी कहा जाए तो मनुष्य के खून का रंग कैसा होगा? तो मनुष्य का जो खून है वो कैसा होगा? वो आपका कैसा होगा बच्चों? वो होगा पीला। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन सी पीला आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स फिफ्टीन आपका दिया गया, किसी निश्चित कूट भाषा में बैट को वाई जेड जी लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में सिख को कैसा लिखा जाएगा? तो जो सिख आपका है उसे कैसे लिखा जाएगा? अगर जब B A T B A T दिया गया आपका, ये क्या लिखा जाता है? वाई जेड जी आपका लिखा जाता है, यानी बी ए आपका जेड से, ये आपका बी है, बी आपका दिया गया है, आपका बैट आपका होगा तो बैट का वाई जेड जी आपका दिया गया है, तो उसी कूट भाषा में सिख आपसे पूछा गया, क्या पूछा गया? सिख को क्या लिखा जाएगा? तो सिख को क्या लिखा जाएगा? सिख जो आपका है उसे लिखा जाएगा आर एक्स अप, ये आपका एच आर एक्स पी लिखा जाएगा। ये आपको ऑप्शन सी में मिला, ऑप्शन सी क्या होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन दिया गया आपका, अजय अपने घर से पंद्रह किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, फिर वह बाएं मुड़ा और बीस किलोमीटर चला, वह पूर्व की ओर मुड़ा और पच्चीस किलोमीटर चला और आखिर में बाएं मुड़कर उसने बीस किलोमीटर की दूरी तय की। अब वह अपने घर से कितनी दूर है? तो कितनी दूर होगा? तो वो दूर आपका है, कितनी दूर है? दस किलोमीटर। क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन डी दस किलोमीटर आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, यदि किसी निश्चित कोड में डॉटर को टर्डो लिखा जाता है तो उसी कोड में एप्टीट्यूड को कैसा लिखा जाएगा? Option A, option B, option C, option D आपको दिया गया है। तो राइट आंसर क्या आपका? ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर एटीन आपका दिया गया है, यदि किसी निश्चित कूट भाषा में पिक को ये लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में फ्लैट को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो फ्लैट को कैसे लिखा जाएगा? फ्लैट आपसे पूछा गया, फ्लैट को लिखा जाएगा E G K M Z B S U. Next question अब आपका है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निर्देश है प्रश्न संख्या उन्नीस से बीस दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। तो ये आपका क्वेश्चन नाइनटीन दिया गया आपका दो, आठ, अट्ठारह, बत्तीस और पचास। तो उससे आगे का आपसे पूछा गया है तो आगे क्या होगा? तो बत्तीस पचास से जो आगे है वो पूछा गया है, तो आगे क्या होगा? बत्तीस पचास के आगे आपका आएगा बहत्तर। ये क्वेश्चन अभी आपने देखा भी था, तो ऑप्शन बी जो होगा आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन बी। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पाँच ग्यारह तेईस सैंतालीस पिचानवे से आगे आपसे पूछा गया, तो पिचानवे के आगे क्या होगा आपका एक सौ इक्यानवे आपका आएगा। तो ऑप्शन डी में आपको मिला, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, लुप्त संख्या आपको ज्ञात करनी है, ये आपको दिया गया। तो यहाँ पर लुप्त क्या होगा या ये आपका दिया गया है, तो इसमें जो लुप्त संख्या है वो क्या होगी, ये आपका होगा पाँच चौक बीस आपका हो गया, ये दो हो गया, फिर आठ दूनी सोलह, तो ये आपका हो गया सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस ये तो ज़्यादा आपका बैठता है। तो लुप्त संख्या आपको ज्ञात करनी है, यहाँ पर आपका क्या होगा, तो यहाँ पर जो आपका आएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ऑप्शन है दो सौ सतासी, ऑप्शन बी दो सौ एक, ऑप्शन सी दो सौ पंद्रह, ऑप्शन डी दो सौ पिछहत्तर। तो राइट आंसर क्या आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर आपका दो सौ एक है। Question number option number B आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपका दिया गया। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में पूछा गया दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाएगा। ये आपका देश दिया गया, फर्नीचर है, जंगल है, लकड़ी और पेड़ आपका दिया गया है। तो इसमें जो सही आपका क्रम होगा वो क्या होगा, सबसे पहले जो आपका आएगा ये होगा देश, देश के बाद आपका जंगल होगा, जंगल के बाद आपका पेड़ होगा, पेड़ के बाद आपका लकड़ी और लकड़ी के बाद क्या आपका फर्नीचर आपका होगा। तो ये क्रम आपका बनेगा। तो ये क्रम आपको कौन सा ऑप्शन में आपको मिलता है, ये क्रम आपको मिलता है ऑप्शन ए में। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ये दिया गया आपका एक लड़के की ओर इशारा करते वीणा हुए ने कहा वह मेरे दादा के इकलौते पुत्र का लड़का है, वह लड़का वीणा से किस प्रकार संबंधित है। Option A uncle, option B भाई, ऑप्शन सी चचेरा भाई, ऑप्शन डी आंकड़े अपर्याप्त। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपका है भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन बी भाई आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आपका दिया गया है निम्न में से कौन सी आकृति वकील, महिलाएं और डॉक्टर के बीच के संबंध को दर्शाते हैं। किसका, वकील, महिलाएं और डॉक्टर, यानी जो महिला है, महिला के अंदर महिला ही क्या है आपका, महिला जो है इसमें वकील भी होगा, डॉक्टर भी आपका होगा। तो इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा, यानी महिला, वकील और डॉक्टर आपकी होगी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन डी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ये आपका दिया गया रचित उत्तर की ओर चलना शुरू करता है। पंद्रह मीटर चलने के बाद वह दक्षिण की ओर मुड़ता है और बीस मीटर चलता है, फिर वह पूर्व की ओर मुड़ता है और दस मीटर चलता है, फिर वह पाँच मीटर उत्तर की ओर चलता है। वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में तथा कितनी दूरी पर है? तो कितनी दूरी पर होगा? ऑप्शन ए दस मीटर पश्चिम, ऑप्शन बी पाँच मीटर पूर्व, ऑप्शन सी पाँच मीटर उत्तर, ऑप्शन डी दस मीटर पूर्व। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? राइट आंसर आपका है दस मीटर पूर्व, यानी दस मीटर वो पूर्व की तरफ चलेगा। कहाँ की तरफ? पूर्व की तरफ, यानी दस मीटर जो है वो ईस्ट की तरफ आपका चलेगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन अब आपका दिया गया है। पांच मित्र है आपके पी क्यू आर एस और टी उत्तर की ओर मुख किए बैठे हैं, एस टी और क्यू के बीच में है और क्यू आर के एकदम बाएं है, पी टी के एकदम बाएं है, बीच में कौन व्यक्ति है? तो बीच में कौन व्यक्ति होगा? तो व्यक्ति जो है आपका एस आपका है, तो बीच में कौन व्यक्ति है? एस आपका है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन अब आपका दिया गया है, निम्न आकृति का अध्ययन करके उस क्षेत्र को ज्ञात करें जो उन छात्रों को दर्शाता है जो कवि और गायक दोनों है किंतु डांसर नहीं है। तो ये आपको फिगर आपको दी गई है, ये आपका गायक है, डांसर है और कवि आपका दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका राइट आंसर क्या आपका टी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, यदि पाँच गुना तीन गुना नौ इक्वल तीन सौ पचानवे, नौ गुना सात गुना पाँच इक्वल सात सौ उनसठ, तो सात गुना चार छः गुना चार आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए छः सौ चौहत्तर, ऑप्शन बी चार सौ छिहत्तर, ऑप्शन सी छः सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी सात सौ चौंसठ। तो राइट आंसर क्या होगा आपका छः सौ सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये आपका दिया गया यदि नौ स्टार सात इक्वल बत्तीस, तेरह स्टार सात इक्वल एक सौ बीस, सत्रह स्टार नौ इक्वल दो सौ आठ, तो उन्नीस स्टार ग्यारह आपसे पूछा गया है। तो पूछा नौ सत्ते ये आपका तो क्वेश्चन था अब आपका ये ना ये दिया गया है। तो इसमें आपका नौ का नौ की अगर हम नौ की क्यूब हम कर देते हैं, यानी ये आपका हो गया नौ इंटू नौ प्लस सात इंटू सात, तो नौ नौ इक्यासी आपका होता है प्लस सात सात उनचास, ये आपका माइनस, सॉरी माइनस आपका हो गया, सात सत्ते उनचास आपका हो गया। तो इसमें से अगर हम इसे माइनस करते हैं आपका बत्तीस आया। तो इसी तरह आपको करना है, तो उन्नीस गुना उन्नीस माइनस ग्यारह गुना ग्यारह आपका होगा, ये आपका ग्यारह गुना ग्यारह एक सौ इक्कीस आपका होता है। तो इसका जो राइट आंसर आपका होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी है, दो सौ चालीस आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी, नितिन को याद है, नितिन को याद है कि निधि का जन्मदिन शुक्रवार से पहले किंतु मंगलवार के बाद है। दीपक को याद है निधि का जन्मदिन बुधवार के बाद किंतु शनिवार से पहले है। निधि का जन्मदिन निम्न में से किस दिन है? तो कौन से दिन आपका होगा? ऑप्शन ए सोमवार, ऑप्शन बी मंगलवार, ऑप्शन सी शुक्रवार, ऑप्शन डी गुरुवार। तो कौन से दिन है उसका? गुरुवार के दिन उसका जन्मदिन है। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपका दिया गया है, रहीम बिंदु एक्स से चला और पाँच किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, फिर बाएं मुड़ा और सीधे दो किलोमीटर चला और फिर वह बाएं मुड़ा और सीधा सात किलोमीटर चला। अब वह बिंदु एक्स से किस दिशा में है? ऑप्शन ए उत्तर पूर्व, ऑप्शन बी दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन सी दक्षिण पूर्व, ऑप्शन डी उत्तर पश्चिम। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? दक्षिण पूर्व। क्वेश्चन थर्टी फर्स्ट का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, यदि एक जनवरी को शुक्रवार है तो एक अधिवर्ष में मार्च का प्रथम दिन क्या होगा? ऑप्शन ए मंगलवार, ऑप्शन बी बुधवार, ऑप्शन सी बृहस्पतिवार, ऑप्शन डी शुक्रवार। तो राइट आंसर क्या आपका? मंगलवार, ट्यूसडे होगा। क्वेश्चन थर्टी टू का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है थर्टी थ्री क्वेश्चन अब आपका दिया गया है, वरुण लंबा है, संजय से विपुल लंबा है, वरुण से कृष्णा उतना लंबा नहीं है जितना विपुल है, किंतु वरुण से लंबा है, सबसे लंबा कौन है? Option A Varun, option B Vipul, option C Krishna, option D Sanjay. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? विपुल। क्वेश्चन थर्टी थ्री का ऑप्शन बी विपुल जो होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, राजन आयु में अपने पिता से बीस वर्ष छोटा है, पाँच वर्ष पूर्व उसके पिता उससे तीन गुना बड़े थे, उसके पिता की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। ऑप्शन ए पच्चीस वर्ष, ऑप्शन बी तीस वर्ष, ऑप्शन सी पैंतीस वर्ष, ऑप्शन डी छत्तीस वर्ष। तो राइट आंसर क्या है आपका? पैंतीस वर्ष। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का ऑप्शन सी पैंतीस वर्ष आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक आदमी ने एक महिला से कहा, आपके भाई का एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है। वह महिला उस आदमी की पत्नी से किस प्रकार संबंधित है? ऑप्शन ए बुआ, ऑप्शन बी बहन, ऑप्शन सी माता, ऑप्शन डी दादी। तो रिलेशन क्या होगा उसके बीच? बुआ वो होगी, को क्या होगी? बुआ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपका दिया गया, यदि चौबीस तिरसठ छत्तीस और पचपन बत्तीस तीस तो सड़सठ बत्तीस क्या होगा? ऑप्शन ए बत्तीस, ऑप्शन बी छत्तीस, ऑप्शन सी चौंतीस, ऑप्शन डी उनतालीस। तो जैसे आपको दिया गया चौबीस तिरसठ आपको दिया गया है, तो ये क्या आपका दो प्लस चार प्लस छः कि आपको दिया गया, इसकी मल्टीप्लाई आपको तीन से की गई है, ये आपका होगा बारह गुना तीन इक्वल छत्तीस आपका होगा। इसी तरह आपकी जो दूसरी संख्या है पचपन बावन आपकी है, तो ये आपका होगा पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच, ये आपका है, यानी पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच गुना में आपका दो है, ये आपका हो गया <coughs> क्या हो गया, ये आपका पंद्रह गुना दो इक्वल आपका तीस हो गया। तो तीसरी संख्या आपकी सड़सठ बत्तीस आपकी है, ये क्या होगी, ये आपकी होगी छः प्लस सात प्लस तीन गुना दो, तो ये आपका बैठता है छः छः सात और तीन दस और दस और छः सोलह गुना दो यानी बत्तीस आपका होगा। तो ऑप्शन ए क्या आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का ऑप्शन ए बत्तीस आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए बत्तीस जो है आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यदि का अर्थ प्लस गुना का अर्थ हो तो पंद्रह गुना नौ प्लस बारह गुना चार गुना चार प्लस चार आपका होगा। ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आपका दिया गया है। तो इसमें जो आपका दिया गया है तो इसमें जो गुना की जगह आपको माइनस आपको करना है। यदि ये आपका होगा तो गुना की जगह आपको माइनस यानी जो आपको पंद्रह गुना नौ आपको परसेंट चिन्ह अगर हमने बदल दिया तो गुना की जगह आपका यह आपका होगा पंद्रह माइनस नौ प्लस पंद्रह माइनस ये आपका भाग आपका है, ये यहाँ पर भाग था आपका, इसमें प्लस आपका आ गया। फिर आपका होगा बारह गुना बारह माइनस चार, बारह माइनस चार माइनस चार प्लस चार, ये आपका होगा। तो पंद्रह में से नौ गए आपके छः प्लस बारह में से चार आपके गए, ये आपका आठ आपका बचता है। इसके बाद आपका होगा माइनस के चार प्लस चार यानी आठ आपके हो गए।
तो इसमें ये आपका आठ माइनस आठ आपका प्लस माइनस कर जाएगा तो छः जो होगा आपका आंसर होगा। तो ऑप्शन बी जो आपका सिक्स आपका दिया गया सिक्स ही आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ये आपका दिया गया है एक कथन के आगे दो निष्कर्ष पहला और दूसरा दिए गए हैं। आपको कथन को सत्य मानकर विचार करना है, चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तत्वों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा यदि कोई हो तो निश्चित रूप से दिए गए कथन के आधार पर निकलता है। अपना उत्तर निर्दिष्ट करें। कथन आपका पदक पुरस्कार है, निष्कर्ष आपका सब पहला सभी पुरस्कार पदक है, सेकंड आपका निष्कर्ष है सभी प्राप्त पदक पुरस्कार कहलाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए केवल निष्कर्ष फर्स्ट निकलता है, ऑप्शन बी केवल निष्कर्ष सेकंड निकलता है, ऑप्शन सी निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों निकलते हैं, ऑप्शन डी ना तो निष्कर्ष पहला और ना ही दूसरा निकलता है। तो राइट आंसर क्या आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है, केवल निष्कर्ष दूसरा निकलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है थर्टी नाइन, यदि मशीन को निन्यानवे माइनस सात माइनस नौ माइनस चौदह माइनस पंद्रह बीस माइनस ग्यारह कोड में लिखा जाता है तो उसी कोड में डेंजर को किस प्रकार लिखा जाएगा? जो डेंजर है उसको किस प्रकार लिखा जाएगा? तो इसको लिखा जाएगा आपका तेरह माइनस सात माइनस बीस माइनस नौ माइनस ग्यारह माइनस पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, यदि किसी निश्चित कोड भाषा में त्रिवेंद्रम को ये लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में आपको किस ये किस प्रकार लिखा जाएगा? तो किस प्रकार लिखा जाएगा? इसका ऑप्शन बी जो होगा आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर्टी का। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, दी गई संख्या श्रृंखला में ऐसी कितनी विषम संख्या है जिनके तुरंत पहले एक सम संख्या तथा तुरंत बाद एक विषम संख्या है? तो ये संख्या आपको दी गई है, इसका राइट आंसर क्या होगा आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीन आपका है, ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू दिया गया आपका, यदि शब्द क्वालिफिकेशन के चौथे, छठे, नवे, नौवें और ग्यारहवें अक्षरों से कोई अर्थपूर्ण शब्द बनाना संभव हो तो उस शब्द का तीसरा अक्षर क्या होगा? यदि ऐसे एक से ज़्यादा शब्द बन सकते तो एम उत्तर पर निशान लगाए और यदि ऐसा कोई शब्द नहीं बन सकता तो एन उत्तर पर निशान लगाए। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन बी आई जो होगा आपका राइट आंसर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर 43, विभाजन के एक सवाल में विभाजक भागफल का 3 गुना तथा शेषफल का 6 गुना है, तदनुसार यदि शेषफल 2 हो तो उसमें भाज्य है कितना होगा। तो भाज्य आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए 36, ऑप्शन बी 28, option C 50, option D 48। तो राइट आंसर क्या आपका 50। क्वेश्चन नंबर 43 का ऑप्शन सी 50 जो होगा आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है question number 44, x minus Y minus x minus Y का मान ज्ञात कीजिए। तो माइनस का यह आपको ज्ञान जो है वो ज्ञात आपको करना है। तो ज्ञात कैसे हो गया आपका होगा, इसका राइट आंसर आपका जो होगा एक्स, या आपको दिया गया y minus x plus Y आपका हो जाएगा। तो ये आपका टू वाई, ये क्या एक्स से एक्स आपका कट जाएगा तो टू वाई आपका आंसर होगा। तो ऑप्शन बी क्या आपका two Y, question number forty four का। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर 45, यदि 120 एक संख्या का 20% हो तो ओ उस जाएगा यानी संख्या का 120% कितना होगा। तो जो संख्या आपको दी गई है, संख्या क्या है बच्चों 20%, तो उसका 120 ये आपका होगा यानी 120 गुना 100 बटे 20, तो ये आपका हो गया, ये जीरो से जीरो आपका कट गया, ये आपका हो गया यानी दो चिक्की बारह साठ आपका हो गया, ये 600 आपका हो गया। तो संख्या का 120% जो होगा आपका इक्वल 600 गुना 120 बटे 100 आपका हो गया। ये जीरो से, ये दो जीरो से आपका दो जीरो आपका कट गया, ये आपका बारह छिक अठहत्तर, बारह छिक बहत्तर आपका 720 आपका आएगा। क्या है बच्चों 720, तो 720 ही आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 45 का ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, ए और बी की औसत आयु 20 वर्ष है, यदि ए को सी से बदल दिया जाए तो औसत 19 वर्ष हो जाएगा। इसमें सी तथा ए की औसत आयु 21 वर्ष है, तदनुसार ए बी तथा सी की आयु वर्षों में क्रमशः कितनी होगी। तो कितनी होगी, ऑप्शन ए अब आपका है 22 18 20, ऑप्शन बी 22 20 18, ऑप्शन सी 18 22 20, ऑप्शन डी 18 20 22। तो राइट आंसर क्या आपका 20 18 22 18 20 आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, ए तथा बी एक कार्य मिलकर तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ बीस दिनों तक कार्य किया, उसके बाद बी चला गया, तब ए ने शेष कार्य बीस दिनों में पूरा कर दिया। तदनुसार बी अकेला वह कार्य कितने दिनों में पूरा कर सकता है? ऑप्शन ए चौवन, ऑप्शन बी साठ, ऑप्शन सी पचास, ऑप्शन डी अड़तालीस। तो राइट आंसर क्या आपका साठ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का ऑप्शन बी सौ आपका साठ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ है। ऑप्शन ए बच्चों के अनुभवों और आवाज़ों को प्रमुखता देना, ऑप्शन बी शिक्षक द्वारा बच्चों को आदेश देना कि क्या क्या किया जाना चाहिए, ऑप्शन सी निर्धारित सूचना का अनुसरण करने में बच्चों को सक्षम बनाना, ऑप्शन फोर डी कक्षा में सारी बातें सीखने के लिए शिक्षक का आगे आगे होना। तो राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, बच्चों के अनुभवों और आवाज़ों को प्रमुखता देना। नेक्स्ट अब आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, समावेशी शिक्षा में शिक्षक की सबसे कम महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? ऑप्शन ए बच्चों के प्रति संवेदनशीलता, ऑप्शन बी विद्यार्थियों के लिए लगाव और धैर्य, ऑप्शन सी विद्यार्थियों की अक्षमताओं का ज्ञान, ऑप्शन डी शिक्षक का सामाजिक आर्थिक स्तर। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन डी राइट होगा, शिक्षक का सामाजिक आर्थिक स्तर। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन लास्ट आपका बचता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को भूमिका निभानी चाहिए। ऑप्शन ए नकारात्मक, ऑप्शन बी अग्रोन्मुखी, ऑप्शन सी सहानुभूतिपूर्ण, ऑप्शन डी तटस्थ। तो राइट आंसर क्या आपका अग्रोन्मुखी। क्वेश्चन फिफ्टी का ऑप्शन बी जो आपका है अग्रोन्मुखी राइट आंसर होगा। चलिए ये आपका था। नेक्स्ट अब आपका जो पार्ट है वो आपको एक सर आपको करवाएंगे खंड, जो आपका खंड बी कला वर्ग है।
चलिए तो बच्चों, अब क्या नाम आपके रितु मैडम ने यानी कि यहाँ तक करा दिया होगा आपको हिंदी और जो पेपर टू का तर्क शक्ति यानी कि रीजनिंग आपको रितु मैडम ने करा दी है। अब हम करेंगे कला का भाग यानी कि आर्ट्स का सेक्शन। आर्ट्स के सेक्शन में ये पेपर आपको पेपर टू का आर्ट्स का सेक्शन मिल रहा है। चलिए तो पहला क्वेश्चन देखते हैं यानी कि फिफ्टी वन में क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? भाई प्राचीनतम जो साक्ष्य है वो मेहरगढ़ से प्राप्त हुए, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। तो क्या हो जाएगा इसका? मेहरगढ़, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देखते हैं, उपनिषद पुस्तक है तो उपनिषद क्या है भाई? उपनिषद दर्शन पर है, यानी कि दर्शन क्या कहता है? जो भी चीज यानी, और उपनिषद का अर्थ क्या है? उपनिषद का अर्थ ध्यान रखना, उपनिषद का अर्थ सुनकर जो लिखे गए हैं वो उपनिषद, और गुरु के समीप, ये आपको कम। चलिए अच्छा एक चीज छोड़ दीजिए, मैं आपको बता ही ना, इसका अर्थ बताइए, और इसका अर्थ भी आपसे कई बार पूछा गया है तो ये ध्यान रखना।
चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 53 देखते हैं। कोंकण का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? भाई कोंकण का सूर्य मंदिर नरसिंह देव वर्मन ने बनवाया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और नरसिंह देव वर्मन ने कब बनवाया था? इसका चौदहवीं शताब्दी में बनवाया था। राजा नरसिंह देव वर्मन ने करवाया था। इसका क्या करवाया था भाई? जो उड़ीसा में, ये है कहाँ पर? उड़ीसा के पुरी में, याद रखना। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 54 देखते हैं, पुराणों का अध्ययन करने वाले प्रथम मुसलमान कौन थे? तो वो कौन थे भाई? आपको पता है अल बरूनी। अल बरूनी किस नाम से, यानी कि अल बरूनी कहाँ से आए थे? उज्बेकिस्तान से स्थित, यानी कि उज्बेकिस्तान, अल बरूनी का जन्म क्या है? उज्बेकिस्तान में स्थित एक जो शहर है वहाँ से आए थे। और उनका जो साहित्य के प्रति अध्ययन करने का जो माना जाता है, तो इसलिए उन्होंने सबसे पहले पुराणों को अध्ययन किया था। क्वेश्चन नंबर 55 देखते हैं, किसान सॉरी किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था विस्तृत विवरण किया है? भाई डाक व्यवस्था का विवरण किसने किया है? इब, देखो अल बरूनी, अभी ऊपर हम क्या पढ़ रहे थे? अल बरूनी, ठीक है। अल अल बरूनी का क्या है, उसने वो कर दिया। अब सल्तनत काल में जो डाक व्यवस्था थी तो वो था इब्न बतूता, याद याद रखना इब्न बतूता। और जब आप आ, कोई भी हिस्ट्री का स्टूडेंट होगा और उसने आ, जब क्लासेस ली होगी रेगुलर तो या फिर पढ़ी भी होगी, तो जब बात होती है तो आपको कहते हैं फनी वे में हम इस चीज़ को लेके चलते हैं, तो इब्न बतूता पहन के जूता आया था, इस तरह से वो जब ट्रिक लेके चलते हैं तो वो हो जाती है पूरी। क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं, निम्नलिखित में किस भारत यानी कि भारत का यह क्या कह रहा है फोर्टी फिफ्टी सिक्स, निम्नलिखित में किसे भारत का सादी कहा जाता है? तो वो है अमीर हसन, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा अमीर हसन। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 57 क्या कह रहा है, शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? भाई किस युद्ध में हराया था? भाई वो होगा सलहार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द को पहचानिए। भाई शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है कौन सा है? ये हो जाएगा आपका दृश्य, ऑप्शन नंबर दृश्य ना विशाख। देखते हैं एक मिनट रुकिए, ये हो जाएगा आपका दूसरा, भाई यही बैठा है दृष्टि लाशी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आपका आंसर। शुद्ध में तो ये होगा, अशुद्ध वर्ड के बारे में आपसे पूछा जाएगा आर्ट्स के सेक्शन में, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। आर्ट्स में पता नहीं कहाँ से मेरे को समझ में नहीं आता, आर्ट्स में जब आ, जब आर्ट्स की बात आती है, ठीक है, तो history, geography, civics, sorry civics और कौन सा बचा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स, इकोनॉमिक्स, इनमें से दो क्वेश्चन। अब आप आर्ट्स में हिंदी भी घुसा रहे हो, हिंदी जब हमने पहले पढ़ लिया यार, तो कहाँ आर्ट्स, आर्ट्स वाला क्या हिंदी समझता है, अंग्रेज नहीं हो सकता? ये पता नहीं कहाँ से कौन सी लॉजिक लगा के चलते हैं यूपी वाले, आज तक मुझे ये समझ में नहीं आया एंट्रेंस में। भाई ये जब तुम हिंदी वाली चीज़ डाल रहे हो आर्ट्स के सेक्शन में, हिंदी कहाँ का, ऐसे अगर मान लो साइंस वाले तो फिर तो वो आप साइंस वालों को स्टैटिक्स भी डाल दोगे, कुछ भी डाल दोगे, पर वहाँ डालते ही नहीं हो। साइंस वालों के लिए सिर्फ साइंस और मैथ करते थे बस। चलिए ये इनके चलता रहेगा, एंट्रेंस ऐसे ही चलता रहता है हर बार। फिफ्टी नाइन देखते हैं, चंद्र मुखी में कौन सा समास है? चंद्रमुखी में कौन सा समास है? इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर कर्मधारय, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ का अरण्य रोदन का अर्थ क्या है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, व्यर्थ प्रयास। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए फिर तात्पर्य पूछ लिया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन क्या है, जितेंद्रिय शब्द का तात्पर्य क्या है? जितेंद्रिय शब्द का तात्पर्य बताइए, ये पूछ रहा है। देखो तात्पर्य और इस तरह की चीज़ें, देखो जो चीज़ हमारी इसमें मानी जा रही है तो वो पूछी क्यों जा रही है भाई? जिसकी इंद्रिय वश में हो, यानी कि ऑप्शन नंबर, रुकिए एक मिनट, हाँ ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी हो जाएगा इसका आंसर। आगे चलते हैं, तद्भव शब्द का चयन करिए। तद्भव कौन सा है इसमें? तद्भव आपका गाय, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। <coughs> सॉरी, चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखते हैं। इस परीक्षार्थियों ने नकल की है, इस वाक्य में इस शब्द का अर्थ क्या है? भाई अर्थ यानी कि इस शब्द का किस एक चीज़ को डिनोट कर रहा है, इस जो इस शब्द है वो किसको डिनोट कर रहा है? वो कर रहा है आपके सर्वनामिक विशेषण, यानी कि वो विशेषता बता रहा है, सर्वनाम की विशेषता बता रहा है इस, ठीक है। तो और अगर इसके जगह सर्वनाम आता तो क्या, कौन सी चीज, कौन सा वर्ड आता वो भी कमेंट सेक्शन में बताना। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखते हैं। चूहे के क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर कह रहा है चूहे के चाम से नगाड़े नहीं ढके जा सकते, तो इसका मतलब ये है भाई छोटा सा होता है चूहा होता है, उसकी खाल से कितना चीज़ ढक लोगे तो वही हो जाएगा। सीमित संसाधनों से बड़े काम नहीं करे जाते, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखते हैं। सिक्सटी फाइव फिर समानार्थी, देखो कितने वर्ड, देखो आप खुद परेशान हो जाओगे जब अब। और एक चीज़ और, आर्ट्स वालों के उसमें इंग्लिश भी हो गई अभी कहीं ना कहीं इसमें इंग्लिश, आर्ट्स वालों को हिस्ट्री ज्योग्राफी सिविक्स ये नहीं पढ़ाना, उन्हें हिंदी पढ़ानी है, इंग्लिश ही पढ़ानी है। साइंस वालों को हिंदी इंग्लिश से कोई मतलब नहीं है, उन्हें मतलब साइंस में प्योरली साइंस का माना गया है। आर्ट्स वालों का मतलब ये है, आर्ट्स का तो मतलब व्यक्ति का है जिसने भी आर्ट्स लिए वो धक्के खाने वाला आदमी है, ठीक है। पन्नग का समानार्थी क्या है? उरग, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी। अब आगे चलते देखिए आ गया ना इंग्लिश में कह रहा था ना। फिर आता है question number describe the pick the most effective word for the given word to the fill in the blanks, make the sentence meaningful complete. भाई मीनिंगफुल, अब अब इसे मीनिंगफुल बनाएंगे हम। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स क्या है, there was an an dash responsive for the marathon, तो इसका आंसर हो जाएगा ओवरवेलमिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, ठीक है। अब बताओ, जिस बच्चे ने अंग्रेजी को छुआ तक नहीं और वो यहाँ पे आर्ट्स में अंग्रेजी क्वेश्चन कर रहा है, ठीक है। और आपको पता ही आर्ट्स बच्चे ज़्यादातर भाई पढ़ने वाले बच्चे जो अच्छी एक तरह से अपना अच्छा फील्ड जैसे I S P C S की तैयारी करना चाहते हैं वो भी लेते हैं आई ए आर्ट्स। पर जो बच्चे एक तरह से मान के चलते हैं, अभी भी आपने देखा होगा दसवीं के बाद जिसके पचास प्रतिशत से कम है उसे आर्ट्स में कह देते हैं कि आर्ट्स लो तुम, क्यों, फिर उसे भी दिला दो साइंस। चलिए अब हो जाएगा खत्म जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं, a person who lend money at high rate of interest, तो इसका क्या हो जाएगा सिक्सटी सेवन का अनश्योर, तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यूजरा, ठीक है। चलिए सिक्सटी एट देखते हैं, the original inhabitant of country, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा सिक्सटी एट का आपका, तो इसका आंसर हो जाएगा एबरजनीज, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखते हैं, describe the following the question correct opposite meaning. Opposite volunteer का क्या होगा, अपोजिट मीनिंग वॉलंटियर का हो जाएगा कंपलसरी।
कंपलसरी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर। चलिए आगे चलते हैं। दो क्वेश्चन पूछे थे ना इसमें <clears throat> अपोजिट में। आगे चलते हैं, सत्तरवा क्वेश्चन आपका, सत्तरवा कह रहा है एग्रोवेट, तो एग्रोवेट का क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका, एलोवेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर अब आगे देखते हैं, seventy one and seventy two following the question of the given alternative choice the best experience on the meaning of the word. भाई इसका बेस्ट वर्ड ढूंढ के निकालना है हमें, तो इसका सेवेंटी वन देखते हैं, सेवेंटी वन क्या कह रहा है हमारा वर्ड, सेवन सेवेंटी वन क्या है, फ्रील्टीज, तो फ्रील्टीज का इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तो इसका हो जाएगा वीकनेस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, आगे क्या है, लास्ट है आपका जो इंग्लिश का है, तो क्या है कंटेम्पलेटर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा थ्रोफुल, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला ही हो जाएगा इसका आंसर। चलिए अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखते हैं, किसने यह विचार दिया था कि भारत के ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? तो आपको पता ही है ये किसने किया था, कार्ल मार्क्स ने, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका सी। और अभी यहाँ पर लगा देते, पता है बच्चे क्या लगाएंगे तुक्का में, तिलक, दादा भाई नौरोजी, एडम स्मिथ तो आपको पता है इकोनॉमिक्स है, सीधे सीधे ये भी लगा देंगे, पर इसका आंसर हो जाएगा सी, भारत की जो ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है एक तरह से। चलिए आगे चलते हैं, सेवेंटी फोर देखते हैं। सेवेंटी फोर के हरिजन का प्रारंभिक कर्ता थे, कौन थे प्रारंभिक कर्ता? महात्मा गांधी जी, इम्पोर्टेंट ये है। और चलिए आज आपसे पूछते हैं, ये जो पेपर है ये कौन सी लैंग्वेज में आता था? इंग्लिश में आता था, हिंदी में आता था, उर्दू में आता था, कौन सी लैंग्वेज में आता था ये बताइए। और जो गांधी जी पेपर लिखते थे वो आपको पता है किस कौन सी लैंग्वेज में? इंग्लिश में है, ये भी ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर देखते हैं, राजनैतिक सुधार को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? पहले भारतीय कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका B, Surendra Nath Banerjee. Question number seventy six देखते हैं, सूर्य के बाह्यतम परत को क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है क्रेटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। किस के गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? आपको पता है किसके गुरुत्वाकर्षण के? पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा के कारण। आपको पता है जब चंद्र ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण के समय क्यों मछुआरों को कहाँ मछली पकड़ने के लिए नहीं भेजा जाता रात को? क्योंकि उस दिन क्या आता है, एक तरह से सुनामी, एक तरह से ज्वार भाटा, इस तरह की चीज़ें आती रहती हैं।
क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं, सुनामी तरंगे किससे उत्पन्न होती हैं? वही दोबारा क्वेश्चन जो अभी ऊपर याद करा है हमने, एक तरह से ऊपर पढ़ा है उससे, ये कहते हैं समुद्रों के नीचे जो भूकंप आते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। 79 जब ग्रेनाइट की चट्टानों को कायांतरण होती है तो वह किस परिवर्तन होती है, यानी किस तरह से परिवर्तन हो जाती है, तो वो इसका आंसर हो जाएगा आपका नीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका नीस। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 80 देखते हैं, विजयवाड़ा किस नदी के किनारे स्थित है? तो विजयवाड़ा किस नदी के किनारे स्थित है? कृष्णा नदी के किनारे स्थित है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं, भारत के सबसे ऊंची जल प्रपाती कौन सा है? तो वो है जल प्रपाती, ये हो जाएगा जोग जल प्रपाती, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। झूम है एक, झूम क्या है आपको पता ही है, झूम क्या है? ये है खेती, कृषि एक प्रकार है झूम खेती, जिससे, और झूम खेती होती कहाँ है? ये ctet में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको बीएड में भी पता होना चाहिए। और एक तरह से ये जनरल क्वेश्चन है कि झूम खेती होती कहाँ पे, और झूम खेती के ये आपसे पूछ रहे, पहली बात तो ये स्टेट का जो एग्ज़ाम है उसमें इतना हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, कथनों में क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, तो वो पूछा जाएगा कि आप में क्या क्या इसकी चीज़ें होती हैं, इंपॉर्टेंट होती हैं। ये पूछा जा सकता है कि झूम खेती होती कहाँ है, ये याद कर लेना, झूम खेती होती कहाँ पर है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 83 देखते हैं, एच वाई वी कार्यक्रम को भारत में डैश भी कहा जाता है, तो किस रूप में कहा जाता है? नव कृषि नीति, यानी कि हरित क्रांति, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं, मध्य प्रदेश के नेपा नगर में क्या है? नेपा नगर में क्या है भाई? इसका आ जाएगा कागज बनाने के अखबार का, का कागज का कारखाना है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। और एक चीज़, चलिए आज आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, वैसे भी जनरल क्वेश्चन है, आपने जो पेपर आता है, न्यूज़पेपर आता है, वो कौन से चार कलर से बनता है, यानी कि चार कलर से बनता है, आपको पता है कभी? नहीं पता तो आज अपना न्यूज़पेपर उठा के देखना, उसके नीचे जो कलर के डॉट बने रहते हैं ना, पीला, पिंक, जो डॉट, जो भी डॉट बने हो उस डॉट से वो पेपर बनता है, याद रखना, ठीक है। चलिए, मतलब वही कलर यूज होते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 65 देखते हैं, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस के लिए प्रसिद्ध है? भाई काजीरंगा आपको पता ही है आसाम में है, और एक गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, वो कौन सा गैंडा है?
एक सींग वाला। और आपको पता है यूनेस्को की राष्ट्रीय धरोहर विश्व धरोहर में ये नाइनटीन नाइनटीन हाँ नाइनटीन एट्टी फाइव में आया था। किस पे? यूनेस्को यूनेस्को द्वारा <clears throat> सॉरी घोषित किया गया था विश्व धरोहरों में, धरोहरों में किया गया था 1985 में। और आपको पता है असम काजीरंगा राष्ट्रीय गेंडा के लिए, यानी कि गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। मानसरोवर झील कहाँ स्थित है? भाई मानसरोवर झील आपको पता है मानसरोवर झील तिब्बत में स्थित है। और मानसरोवर झील को किस लिए फेमस माना जाता है, कोई बता सकता है? भाई मानसरोवर झील किसके पास है? कैलाश पर्वत के पास है, और इसलिए वो ज़्यादातर फेमस मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं, सामूहिक खपत सॉरी सामूहिक खपत से क्या मतलब माना जाता है? ये हो जाएगा आपका 87 घरेलू खपत, यानी कि ये क्वेश्चन एज इट इज़ एक बार सी टेट में पूछा गया है, यूपी टेट में पूछा गया है, और आपके बीएड के एंट्रेंस में भी पूछा गया, तो इसलिए इंपॉर्टेंट मान के चलना। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक जोड़ा संयुक्त आपूर्ति का अच्छा उदाहरण है? तो भाई जो इसमें उदाहरण आ जाएगा आपका ऊन एवं मांस, यानी कि ऊन एवं मांस। कहाँ से ऊन मिलती है? भेड़ से, और मांस भी उसका यूज़ करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 89 देखते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या होती है? भाई पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है निजी स्वामित्व, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखते हैं, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति निम्नलिखित में से कौन करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो वो करता है राष्ट्रपति, ठीक है, वो करता है राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कई बार, तो इसलिए ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा शिक्षा के निःशुल्क अधिकार को किस अधिकार के अंतर्गत रखा गया है? वो रखा गया है जीवन का अधिकार, यानी कि 21। आपको पता है 21 और 21 ए में क्या है? शिक्षा का अधिकार, तो इसलिए जीवन के अधिकार में रखा गया है। जैसे क्लोज होते हैं ना, ये मेन है, यानी कि इसके अंदर सारे आ जाएंगे। जीवन का अधिकार, आप सुसाइड नहीं करते, सुसाइड करोगे तो आपको क्या नाम पकड़ के ले जाएंगे, ये सब चीज़ें इसी के अंदर आ जाती है। और जीवन, पानी पीने का अधिकार जो है, स्वच्छ जल का भी अधिकार जीवन के अधिकार में ही आता है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए उम्मीदवार की आयु कितनी होनी चाहिए? भाई उसकी आयु होनी चाहिए 35 वर्ष, न भारत का नागरिक हो, पागल ना हो, यानी कि दिवालिया पागल ना हो, और वो राज्यसभा का सदस्य के लिए अवगत हो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 93 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश की नियुक्ति की गई थी? तो वो थे, इसका आंसर हो जाएगा फातिमा बीबी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 94 देखते हैं, पंचायत के सदस्य होते हैं। पंचायत के सदस्य कौन होते हैं भाई? पंचायत के सदस्य संबंधित निर्वाचन क्षेत्र के जो मतदाता गण हैं वो सारे होते हैं 18 वर्ष। सीधी सीधी बात है, जो भी वोट डालने के लिए जाएगा उसे कहना पंचायत का सदस्य माना जाएगा। क्यों? क्योंकि वो उस पंचायत के एक जो अपने इंडिया में डायरेक्ट जनता और कहना जो शासक है उसका एक तरह से शासक जो जनता का सेवक है उसका, जिसे हम पंचायत या पंचायत का मुख्य उसका इंटरेक्शन होता है, तो वही एक तरह से अच्छी पॉलिटिक्स मानी जाती है, जिसे हम पॉलिटिक्स के। अब पीएम है, पीएम से आप या सीएम है, सीएम पूरे यूपी का या फिर क्या नाम मान लीजिए पूरे उत्तर प्रदेश का सीएम है, क्या आप डायरेक्ट एकदम जाके मिल सकते हैं? नहीं। या फिर आपसे कोई जो फैसला लिया जा रहा है आपके उत्तर प्रदेश में उससे आपसे पूछेंगे? नहीं। आपसे बैठा के पूछेंगे? नहीं। इस तरह के नहीं होता। ये सिर्फ और सिर्फ <clears throat> गांव में पंचायत इस तरह की चीज़ें में हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 95 क्या कह रहा है, राज्यों के कार्यपालिका शक्तियाँ निहित है, यानी कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? राज्यपाल में। और राज्यपाल किसका होता है? राज्यपाल राष्ट्रपति का एक तरह से एजेंट माना जाता है। याद करना, कहीं कहीं आपको दिखा मिलेगा जो राष्ट्रपति का एजेंट कौन होता है, राज्यपाल को माना जाता है। क्यों? क्योंकि वो ही एक तरह से उसके चुन के भेजता है, ये नहीं कि कोई भी जो स्टेट है उसे ले ले। क्वेश्चन नंबर 96 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन से दो राज्य सर्वप्रथम 1957 में पंचायती राज की स्थापना की? भाई सीधे सीधे एक राजस्थान है। राजस्थान सबसे पहले जो पंचायत व्यवस्था आई थी राजस्थान में आई थी, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दूसरा कौन सा है? दूसरा आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, जैसे अगर आपको ऑप्शन में सिर्फ एक दिया जाता है तो राजस्थान होगा, अब वैसे दोनों हैं, पहले राजस्थान में फिर आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर और ये पूछा जाता है, वैसे इतना लंबा पूछा नहीं जाएगा कि राजस्थान का कौन सा एरिया है, क्योंकि वो राजस्थान के क्वेश्चन में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 97 क्या है, कीमत सिद्धांत के साथ निम्नलिखित में कौन सा सिद्धांत अब बाध्य है? तो यह कह रहा है 97 का क्वेश्चन व्यष्टि अर्थशास्त्र की बात कर रहा है, यानी कि व्यष्टि अर्थशास्त्र, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। पैमाने की अर्थव्यवस्थाओं से तात्पर्य क्या है? तो ये हो जाएगा आपका 98 का उत्पादन की इकाई लागत में कमी। चलिए आगे चलते हैं। 99 क्या कह रहा है, 99 किसी संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से 18 वर्ष की गई। तो आपको पता है 61वें संविधान संशोधन में 21 वर्ष से 18 वर्ष की गई है भाई। चलो एक आपको पता है कि ये जो 21 वर्ष से 18 वर्ष कही गई, इस पे आपने यूट्यूब पे या कहीं भी फनी जो मीम देखा है आपको पता भी होगा फ़नी मीम क्या है। फ़नी मीम क्या है कि वोट देने के लिए सरकार को पता है वोट देने के लिए क्या 18 वर्ष से होती है, पर घर चलाने के लिए यानी कि वाइफ को चलाने के लिए, वाइफ के साथ जीवन व्यतीत करने के लिए 21 वर्ष होना ज़रूरी है, इसलिए सरकार ने आज शादी की एज 21 वर्ष रखी है। ये बहुत पुराना मीम है। क्वेश्चन नंबर लास्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 100, आपातकालीन प्रावधानों को भारतीय संविधान में लिया गया है, तो वो कहाँ से लिया गया? जर्मनी से। याद रखना जर्मनी से लिया गया है, तो आपको ये पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये आपके जो 100 क्वेश्चन मतलब दोनों पेपर थे, पेपर 1 पेपर 2, 200 क्वेश्चन आपके पूरे करा दिए गए हैं। 200 क्वेश्चन, पहला पेपर पेपर 1 बी सी में है, पेपर 2 बी सी में, पेपर 1 में के 100 क्वेश्चन, यानी कि पेपर 1 में जी के हिंदी, फिर आपको क्या है पेपर 2 में क्या है रीजनिंग और आर्ट्स, ये आपको करा दिए गए हैं। तो ठीक है बच्चों, आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, और जो भी आपका जो भी दोस्त या कोई आपके रिलेटेड में कोई भी ctet की तैयारी कर रहा हो, जो ctet की तैयारी कर रहा हो, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप बुक्स ले सकते हैं ctet की, EVS के नोट्स ले सकते हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर आपको पता ही प्रीवियस ईयर के पेपर कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, तो प्रीवियस ईयर के पेपर ले सकते हैं। केवी की या डी ट्रिपल एस बी की जिसने भी तैयारी करी होगी उसके लिए प्रीवियस ईयर के पेपर है। और यूपी टेट के पेपर आपको मिल रहे हैं, यूपी टेट के पेपर 1 के, पेपर 2 के दोनों मिले हैं, साइंस आर्ट्स के। और इसमें आपको क्या मिला, बाल विकास, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत और सारी चीज़, यानी कि तीनों लैंग्वेज मिल रही है। तीनों लैंग्वेज में जैसे आप परेशान ना हो, बहुत सारे बच्चे हिंदी संस्कृत लेते हैं, इंग्लिश संस्कृत लेते हैं, हिंदी इंग्लिश लेते हैं, तो उन सभी के लिए 2023 की बुक आ चुकी है। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, 100 रुपये की कीमत रखी गई है, जिसे यूपी टेट की अभी से तैयारी करनी है। और कोई आपका दोस्त है यूपी टेट की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए ये बुक आप सजेस्ट कर सकते हैं। UGC NET की आपको जल्दी बुक मिल जाएंगी सारी की सारी। ये लाइब्रेरी की बुक है, अगर कोई लाइब्रेरी का आपका सहपाठी हो या कोई दोस्त हो तो उसमें भी आप दे सकते हैं। ये है आप जिस चैनल पर ये आपको चैनल का इस वो दिया गया है, सब्सक्राइब करिए पहले चैनल को और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे आपके सभी दोस्त जो बीएड की तैयारी करें उनको हेल्प मिल जाए और आपको भी उनका एक तरह से सिंपैथी मिल जाए। ठीक है बच्चों, ध्यान रखना। और ये जो आपको कहा जा रहा है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, भाई चैनल को सब्सक्राइब करने का मतलब ये है कि आप आज बीएड की तैयारी कर रहे हो, कल आप ctet की तैयारी करो, यूपी टेट की तैयारी करो, तो इससे आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा। और प्लेटफॉर्म किससे, क्योंकि इसमें पेपर मिल रहे हैं आपको, नोट्स मिल रहे हैं, सारी चीज़ें मिल रही हैं, और वो भी सस्ती कीमत पे, कहीं भी इस तरह से नहीं मिल रहा है। ठीक है बच्चों, चलिए थैंक यू।